हेलो फ्रेंड्स, आज हम बड़ा ही इंपॉर्टेंट एक्ट को मैं रिवाइज करने वाला हूं जिसका नाम है NEGOTIABLE INSTRUMENT ACT 1881। Exam में इसका जो वेटेज है वो लगभग 10 टू 15 मार्क्स का वेटेज है, तो आप समझ सकते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर 1 इंट्रोडक्शन, ये बेसिक्स बात करेगा NEGOTIABLE INSTRUMENT के बारे में। सबसे पहले बोला NEGOTIABLE INSTRUMENT का मतलब क्या है, तो एनआई एक्ट को डिफाइन किया गया सेक्शन नंबर 13 में। एनआई में तीन टाइप के डॉक्यूमेंट आएगा, promise note, bill of exchange और चेक। केवल ये तीन टाइप के जो इंस्ट्रूमेंट है वही NEGOTIABLE INSTRUMENT कहलाएंगे। और ये दो तरीके का पेबल हो सकता है, पेबल टू ऑर्डर और पेबल टू बियरर। तो कोई भी NEGOTIABLE INSTRUMENT दो टाइप का हो सकता है, एक ऑर्डर और दूसरा बियरर। अब पता कैसे चलेगा कि कोई इंस्ट्रूमेंट ऑर्डर है कि बियरर? तो ऑर्डर तीन टाइप के हो सकते हैं। तीन टाइप के कौन कौन से? पहले number express to be so payable. इसका मतलब क्या हुआ, अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT में लिखा है पे टू ए, तो ये हो गया पे टू ए और ऑर्डर, पे टू ए और ऑर्डर, तो ये हो गया express to be so payable. उसको लिखा ही इस तरीके से गया है कि ऑर्डर है। सेकंड नंबर है payable to a particular person. जैसे आपने अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT लिखा आपने पे टू ए, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये पर्टिकुलर पर्सन का नाम लिखा है, ये देखिए ए, तो इसको भी ऑर्डर बोलेंगे। And not containing prohibition word, लेकिन उसमें कोई प्रोहिबिशन वर्ड ऐड नहीं कर पाएंगे। मतलब अगर आपने इसके साथ में ओनली वर्ड लगा दिया ना, तो ये NEGOTIABLE INSTRUMENT नहीं कहलाएगा, क्योंकि आपने इसको नेगोशिएबिलिटी को प्रोहिबिट कर दिया। तीसरा नंबर लिखा है payable to the order of particular person, आपने लिख दिया payable to the order of A, तो ये भी ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट है। तो ये तीन प्रकार के ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट हो सकते हैं। सेकंड नंबर है बियरर। बियरर दो टाइप के हो सकते हैं, कौन कौन सा? पहला देखो express to be so payable. इसका मतलब क्या हुआ, अगर आपने कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT लिखते समय आपने लिखा पे टू ए और बियरर, साथ में क्या लगा दिया बियरर, कि मैं ए को पे करूंगा या बियरर को पे करूंगा, तो ये एक बियरर इंस्ट्रूमेंट हो गया। और सेकंड नंबर क्या लिखा है, on which the last endorsement is a blank endorsement. अगर ऐसा कोई भी इंस्ट्रूमेंट है जिसमें ब्लैंक एंडोर्समेंट है तो उसको बोलेंगे बियरर इंस्ट्रूमेंट। अभी देखिए एक सवाल ही आता है कि आखिर ऑर्डर और बियरर में डिफरेंस क्या होगा, तो इससे फर्क क्या पड़ता है। तो मान लीजिए एक कोई प्रॉमिस नोट है जिसमें लिखा है पे टू, पे टू ए और ऑर्डर, ये लिखा हुआ है मान लीजिए सर एक इंस्ट्रूमेंट में, ठीक है। अब ये मान लीजिए एक्स ने ए को दिया है, अभी ए इसको बी को ट्रांसफर करना चाहता है, तो ए बी को जब ट्रांसफर करता है उसके तरीके में डिफरेंस आता है। अगर कोई ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट है, जैसे कि ऑर्डर मतलब ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट है, तो उसको ट्रांसफर करने के लिए आपको दो काम करना पड़ेगा। ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट को ट्रांसफर करने के लिए दो काम करना पड़ता है। वो दो काम क्या है, पहले एंडोर्समेंट करना पड़ेगा प्लस डिलीवरी करना पड़ेगा। एंडोर्समेंट करने का मतलब क्या हुआ, जैसे ए जब बी को ट्रांसफर करेगा तो एंडोर्समेंट करने का मतलब हो गया वो लिखेगा पे टू बी और ए अपना नाम लिखकर साइन करेगा, तो ये हो गया एंडोर्समेंट करना। मतलब सामने वाले का नाम लिखकर आप साइन करते हो उसको बोलते हैं एंडोर्समेंट करना। और प्लस डिलीवर करना पड़ेगा, मतलब ए इस इंस्ट्रूमेंट को किसको दे देगा, बी को, तब जाके ये ट्रांसफर होगा। जबकि अगर, अगर ये इंस्ट्रूमेंट बियरर इंस्ट्रूमेंट होता, जैसे बियरर मतलब क्या हुआ, लिखा हुआ है पे टू ए और बियरर, <clears throat> अगर ये होता और एक्स ने साइन करके दिया तो उस केस में जो बियरर इंस्ट्रूमेंट है वो ट्रांसफर, अब यहां पर मान लीजिए ए इसको ट्रांसफर करना चाहता है बी को, तो ए बी को ट्रांसफर कैसे करेगा? बाय डिलीवरी ओनली, मतलब कोई एंडोर्समेंट करने की जरूरत नहीं है, बस ये इंस्ट्रूमेंट उठा के बी को दे देगा तो ये बी इसका मालिक बन गया। ये जस्ट लाइक करेंसी नोट हो गया, अपने पास जो नोट होता है ना, हम जब किसी को ट्रांसफर करते हैं उसका नाम थोड़ी लिखते हैं, it is transfer by delivery. तो ऑर्डर और बियरर जो NEGOTIABLE INSTRUMENT होता है ना, तो इनका जो इफेक्ट है वो कब आता है? जब आप इसको ट्रांसफर करते हो तब। ट्रांसफर करने का तरीका दोनों में डिफरेंस है, बाकी इंस्ट्रूमेंट सेम है। आगे बढ़िए, <clears throat> NEGOTIABLE INSTRUMENT की करेक्टरिस्टिक्स तीन इंपॉर्टेंट है। पहला कंसेशन, कोई भी NEGOTIABLE INSTRUMENT जो लिखा जाता है उसमें यह माना जाता है कि जब एक पर्सन दूसरे पर्सन को कोई भी NEGOTIABLE INSTRUMENT लिख रहा है, अब जब मैं NEGOTIABLE INSTRUMENT word use कर रहा हूं इसका मतलब क्या हुआ, promise note, bill of exchange, cheque तीनों शामिल हो गए। तो यह माना जाता है कि हमको कुछ पेमेंट करना है, उसको लीगल ऑब्लिगेशन है, उसके लिए हम उसको NEGOTIABLE INSTRUMENT दे रहे हैं, यह मान लिया जाता है। लेकिन हाँ, ये अलग बात है कि इसके अगेंस्ट में प्रूव करना पड़ेगा। सेकंड में ट्रांसफर कैसे होगा, अभी अपन ने बात कर दिया। अगर बियरर है तो केवल डिलीवरी के द्वारा ट्रांसफर होगा, और ऑर्डर है तो आपको दो काम करना पड़ेगा, एंडोर्समेंट करना पड़ेगा और डिलीवरी करना पड़ेगा। और एक NEGOTIABLE INSTRUMENT में एक वर्ड होता है एचआईडीसी, जैसे आईसीए में होता है माइनर, आईसीए माइनर को बहुत ज्यादा प्रिविलेज देता है ना, वैसे ही एचआईडीसी जो NEGOTIABLE INSTRUMENT है वो एचआईडीसी को बहुत सारा प्रिविलेज देता है। तो ये बोला कि एचआईडीसी को बेटर टाइटल मिलता है, ठीक है, अच्छा अधिकार मिलेगा। इसके ऊपर अपन आगे बात करेंगे। अब ये एचआईडीसी का मतलब क्या हुआ, इसका फुल फॉर्म है holder in due course. HIDC का मतलब क्या, अगर कोई पर्सन एचआईडीसी बनना चाहता है तो उसको तीन कंडीशन पूरा करना पड़ेगा। पहला, उसको इंस्ट्रूमेंट कंसेशन के बदले में मिलाओ, दूसरा गुड फेथ में मिलाओ, और तीसरा मैच्योरिटी डेट के पहले मिलाओ। तो हालांकि ये जो तीनों वर्ड है ना, ये अपन आगे बात करेंगे, आगे पूरा चैप्टर आएगा होल्डर एचआईडीसी में। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, प्रिजम्पशन ऑफ NEGOTIABLE INSTRUMENT। कोई भी एनआई में कुछ चीजें प्रिज्यूम कर ली जाती है। थोड़ा सा मैं स्पीड कर रहा हूं क्योंकि बहुत बड़ा चैप्टर है, तो बहुत लंबा रिवीजन वीडियो मेरे को नहीं बनाना है, तो मैं, मैं ये उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग पढ़े हैं, तो ठीक है, ये जस्ट एक रिविजनरी वीडियो है। तो यहां <clears throat> प्रिजम्पशन क्या है, अनलेस कॉन्ट्ररी इज प्रूव्ड, मतलब पक्की बात है कि देखो नीचे में जितनी भी बातें लिखी ना ये मान ली जाएगी, लेकिन उसके अगेंस्ट में प्रूव किया जा सकता है। मतलब ये मान लो कि ये जितनी भी बातें इनको कोर्ट मानता है कि ऐसा होगा, अब सामने वाला बोला है कि नहीं ऐसा नहीं है, तो उसको प्रूव करना पड़ेगा, ठीक है, तो प्रूव किया जा सकता है। पहला पॉइंट क्या लिखा है, कंसेशन, मतलब कोई भी NEGOTIABLE INSTRUMENT अगर लिखा गया तो ये माना जाता है कि दो लोग के बीच में कंसेशन था, इसलिए NEGOTIABLE INSTRUMENT लिखा गया है। सेकंड नंबर है as to date, drawn on that date, <clears throat> मतलब अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT, जैसे अगर मैं चेक की बात करूं तो चेक में अगर लिखा है मान लीजिए 5 अक्टूबर, तो ये माना जाएगा कि 5 अक्टूबर को ही चेक लिखा गया है, जो डेट लिखी रहती है मानते हैं कि इंस्ट्रूमेंट उसी दिन को लिखा गया है। अगला पॉइंट एज टू एक्सेप्टेंस, NEGOTIABLE INSTRUMENT तीन टाइप के होते हैं, promise note, bill of exchange और चेक। तो जितने भी बिल ऑफ एक्सचेंज होते हैं वो उसका एक्सेप्टेंस जरूरी होता है, ड्रॉई उसको एक्सेप्ट करता है, तो ये माना जाता है कि जो भी एक्सेप्टेंस हुआ है वो मैच्योरिटी डेट के पहले हो गया, ये एज्यूम किया जाता है। अगला पॉइंट है as to time of transfer. तो ये माना जाता है कि जितने भी ट्रांसफर NEGOTIABLE INSTRUMENT में हो रहे हैं वो मैच्योरिटी डेट के पहले पहले हो गए होंगे, ये मान लिया जाता है। अगला पॉइंट है as to order of endorsement, मतलब एंडोर्समेंट कितने बार भी हो सकता है मैच्योरिटी तक, इवन उसके बाद भी हो सकता है। खैर, तो जिस सीक्वेंस में, जिस सीक्वेंस में NEGOTIABLE INSTRUMENT का एंडोर्समेंट दिख रहा है, ये माना जाता है कि उसी सीक्वेंस में उसको ट्रांसफर किया गया है। मतलब अगर ऐसा कुछ लिखा है ना ए बी सी डी ई, तो ये माना जाएगा ए ने बी को दिया, बी ने सी को, सी ने डी को, डी ने ई को, क्योंकि NEGOTIABLE INSTRUMENT में इस सीक्वेंस का बड़ा इंपॉर्टेंस होता है। क्या इंपॉर्टेंस होता है बता दूँ आपको, आगे वैसे आएगा। जैसे ये जो पर्सन है ना वो अपनी प्रायर पार्टी के ऊपर केस करके वसूल कर सकता है, तो ये सीक्वेंस इंपॉर्टेंट है ना। अब यहाँ पे ई के पहले कौन है, डी सी बी ए, तो अगर इसी की जगह मैं ऐसा कर लूँ ए बी डी सी और मान लेता हूँ, सॉरी यहाँ पे लेता हूँ ई और यहाँ पे कर लेता हूँ सी, तो अब देखो यहाँ पे ई, यहाँ पर भी ई है, लेकिन ई को अधिकार किसके ऊपर होगा, यहाँ पे इन लोगों के ऊपर, मतलब प्रायर पार्टी के ऊपर अधिकार होता है। तो जो ऑर्डर इसमें दिखता है ये मानते हैं, ये माना जाता है कि उसी सीक्वेंस में ट्रांसफर हुए हैं। Next point <clears throat> as to stamp, आपको मालूम है कि कोई भी NEGOTIABLE INSTRUMENT जो होता है ना, जैसे कि प्रॉमिस नोट और बिल ऑफ एक्सचेंज, इसमें स्टैम्प लगा होता है, तो जो इंस्ट्रूमेंट गुम गया है ये माना जाता है कि उसमें स्टैम्प लगा होगा। और आखिरी में हर होल्डर को एचआईडीसी मान लिया जाता है, every holder is deemed to be HIDC, मतलब हर होल्डर को एचआईडीसी मान लिया, मतलब क्या हुआ, उसको प्रिविलेजेस मिलता है। इसके बाद जो पार्टीज है ना, इसको मैं बाद में भी कवर कर लूँगा चैप्टर के साथ में। चलिए आइए अब बात करते हैं प्रॉमिस नोट का डेफिनेशन। सेक्शन 4 बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रॉमिस नोट का डेफिनेशन देखो, प्रॉमिसरी नोट सबसे पहले बोला कि ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट जो कि राइटिंग में हो ले, लेकिन उसमें बैंक नोट और करेंसी नोट शामिल नहीं होंगे। अनकंडीशनल अंडरटेकिंग होना चाहिए। अनकंडीशनल मतलब कोई कंडीशन नहीं लगा सकते, अंडरटेकिंग का मतलब प्रॉमिस। तो प्रॉमिसरी नोट नेचुरली कौन लिखता है, जिसको पेमेंट करना होता है, मतलब डेटर। तो डेटर जब प्रॉमिसरी नोट लिखता है तो उसमें कोई किसी भी प्रकार की कंडीशन नहीं लगा सकता। उसके बाद बोला साइन बाय मेकर, मेकर मतलब जो लिख रहा है, मतलब डेटर, वो साइन करेगा। To pay a certain sum of money, मतलब इसमें अमाउंट पे करने की सर्टेन, जो अमाउंट पे करना है वो मनी में पे होना चाहिए और वो सर्टेन होना चाहिए। और टू सर्टेन पर्सन और टू इज ऑर्डर और टू बियरर, मतलब एक पर्सन जिसको आप पे करना चाहते हो सर्टेन होना चाहिए, आप उसका नाम लिखिए। मान लीजिए ए को पे करना है तो आप लिखोगे पे टू ए, पे टू ए और ऑर्डर भी लिख सकते हो, पे टू ए और बियरर भी लिख सकते हो। तो ये प्रॉमिस नोट के डेफिनेशन के इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब इसके बेस पे कुछ एसेंशियल निकला, क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें देखो। सबसे पहले बोला राइटिंग में होना चाहिए, इसका मतलब कोई भी कोई भी प्रॉमिस नोट वैलिड तभी होगा जब राइटिंग में हो, अगर ओरल हुआ तो ये वैलिड नहीं हो सकता। अब राइटिंग मतलब चाहे पेन से लिखो पेंसिल से लिखो, वैलिड होगा दोनों। प्रॉमिस टू पे, प्रॉमिस नोट में जिस पर्सन को पेमेंट करना होता है वो प्रॉमिस करता है पे करने का, तो प्रॉमिस, लेकिन जो प्रॉमिस वर्ड है ना उसको इस्तेमाल करने की आवश्यकता नहीं है। आप लिखोगे ना कि I, I will pay to mister A तो भी वैलिड होगा क्योंकि आप पेमेंट करना चाह रहे हैं। I promise to pay, promise word use करने की जरूरत नहीं है, इंटेंशन इंपॉर्टेंट है, इंटेंशन इंपॉर्टेंट है। ये देखिए, इसके बाद है mere acknowledgement of debt is not valid. Acknowledgement of debt का मतलब क्या होता है, अगर आपने कोई प्रॉमिस नोट लिखा, आपने कोई इंस्ट्रूमेंट लिखा, उसमें आप क्या बोल रहे हैं कि हाँ मुझे आपको पे करना है, मतलब मैं अपने डेट को एक्सेप्ट कर रहा हूं, एक्नॉलेज करना मतलब एक्सेप्ट करना, तो इसको वैलिड नहीं माना जाता क्योंकि प्रॉमिसरी नोट में, प्रॉमिसरी नोट में पेमेंट करने की बात होना चाहिए। आप केवल अपने डेट को एक्सेप्ट करो कि हाँ भाई मैंने तुमसे माल खरीदा 2 लाख का, मुझे आपको पे करना है, ये वैलिड नहीं होगा क्योंकि इसमें आप पेमेंट करने की बात नहीं कर रहे हैं। अगला पॉइंट है प्रॉमिस जो है ना पेमेंट करने का वो अनकंडीशनल होना चाहिए, मतलब अगर आपने कोई कंडीशन लगा दिया तो ये वैलिड नहीं होगा। जैसे आपने बोल दिया कि मैं एक ही मैरिज के बाद पे करूंगा तो वैलिड नहीं होगा, किसी भी प्रकार की कोई कंडीशन लगाते हो तो वैलिड नहीं होगा। लेकिन एक ऐसी कंडीशन है जो, जो आप लगाते भी तो वैलिड होगा क्योंकि वो कंडीशन सर्टेन होती है और वो सर्टेन कंडीशन क्या है, डेथ। मतलब अगर आप ये बोलते हैं कि मैं एक ही डेथ के 7वें दिन के बाद पेमेंट करूंगा तो बिल्कुल वैलिड है, हालांकि डेथ कब होगी ये नहीं पता, लेकिन डेथ का होना तय है तो ये इंस्ट्रूमेंट बिल्कुल वैलिड होगा। तो केवल एक कंडीशन लगा सकते हैं डेथ वाली, वो वैलिड होगा, अदरवाइज बाकी कोई भी कंडीशन वैलिड नहीं होती। इसके बाद अ, अगला पॉइंट है कि जो प्रॉमिस नोट है वो मनी में होना चाहिए और वो मनी सर्टेन भी होना चाहिए। अब ये जो वर्ड है ना मनी, मनी का मतलब क्या होता है, करेंसी। करेंसी मतलब इंडियन करेंसी की बात हो रही है। मतलब अगर आप किसी को फॉरेन करेंसी में प्रॉमिस करते हो कि मैं आपको दस हजार डॉलर पे करने का प्रॉमिस करता हूं तो ये वैलिड नहीं होगा। अगर आप लिखते हो कि मैं आपको अपनी कार देने का प्रॉमिस करता हूं, वैलिड नहीं होगा, काइंड भी नहीं होगा। अगर आप मनी प्लस काइंड दोनों बोलते हो तो भी वैलिड नहीं होगा, कि मैं आपको 2 लाख रुपए प्लस कार दूंगा तो भी वैलिड नहीं होगा। मतलब कोई भी प्रॉमिस नोट तभी वैलिड होगा जिसमें केवल और केवल पेमेंट किसमें होना चाहिए, मनी में। आप बोलते हैं मैं आपको 10 लाख रुपए पे करने का प्रॉमिस करता हूं, ये केवल वैलिड होगा। अब अगला पॉइंट क्या लिखा है, मनी सर्टेन होना चाहिए। मतलब अगर आपने अमाउंट को सर्टेन नहीं बताया तो वैलिड नहीं होगा। जैसे आपने ये लिख दिया कि मैं आपको 10 लाख या 12 लाख पे करूंगा तो वैलिड नहीं होगा क्योंकि अमाउंट सर्टेन नहीं है, 10 लाख पे करोगे कि 12 लाख रुपए। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आपने कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट मेंशन नहीं किया, जैसे आपने लिखा कि मैं आपको 10 लाख रुपए 3 महीने के बाद दूंगा अलॉन्ग विथ इंटरेस्ट, तो अब देखा जाए तो अमाउंट सर्टेन नहीं क्योंकि इंटरेस्ट का रेट नहीं मेंशन किया। लेकिन यहां पर, यहां पर TNEGOTIABLE INSTRUMENT का सेक्शन 80 एप्लीकेबल हो जाता है और सेक्शन 80 में क्या लिखा है, अगर आपने इंटरेस्ट रेट मेंशन नहीं किया तो it will be deemed to be 18% per annum, तो ये वैलिड हो जाता है। मतलब कुल मिला के इंटरेस्ट रेट अगर आप नहीं भी मेंशन करोगे ना तो लॉ में 18% मान लिया जाएगा कैलकुलेशन के लिए और ये वैलिड हो जाएगा। अगला पॉइंट है साइन। ये जो प्रॉमिस नोट वैलिड तभी होगा जब उसको मेकर साइन करे। मेकर का मतलब कौन, जो प्रॉमिस कर रहा है, प्रॉमिसर बोल लो, डेटर बोल लो, ठीक है। TNEGOTIABLE INSTRUMENT अभी जो साइन होगा ना वो आपको NIGOTIABLE INSTRUMENT पे ही करना पड़ेगा। अगर आप अलग से कोई पीस ऑफ पेपर, मतलब एक, एक पन्ने पे आप प्रॉमिस नोट लिख रहे हो, दूसरे पन्ने पर साइन मारो, उसको अटैच करो, तो ये वैलिड नहीं होगा। एनआई पर साइन होना चाहिए मतलब क्या हुआ, या तो फेस पर होना चाहिए या बैक पर होना चाहिए, अलग से पीस ऑफ पेपर पर साइन नहीं हो सकता। अगला पॉइंट है person to promise is made must be certain और डेफिनेट। मतलब ये किसके बारे में बात कर रहे हैं मालूम, पे की बात कर रहे हैं। तो देखो ये, ये यहां वाला पॉइंट ले लो आप पहले, दो पार्टी, कोई भी प्रॉमिस नोट जब होता है तो उसमें दो पार्टी होती है, एक मेकर और दूसरा पे। मेकर का मतलब कौन, जो पेमेंट करने का प्रॉमिस कर रहा है वो मेकर, और पेई का मतलब कौन, जिसको पेमेंट मिलने वाला है, जिसको पेमेंट मिलेगा तो पेई हो गया। तो यहां पर, अ, सिक्स नंबर क्या बोलता है कि जो आदमी को आप पेमेंट करना चाहते हैं, मतलब पेई की बात हो रहा है, वो कौन होना चाहिए, एक सर्टेन पर्सन होना चाहिए। अगला पॉइंट है सेक्शन 31 ऑफ आरबीआई, आरबीआई एक्ट का सेक्शन 31 क्या बोलता है, देखो आप इसमें साफ साफ क्या बोला है, promise note can not be payable to bearer. साफ साफ क्या बोला है, promise note can not be payable to bearer. और आरबीआई एक्ट में लिखा है कि केवल सेंट्रल गवर्नमेंट और आरबीआई, ये दो ऐसे लोग हैं जो promise note payable to bearer लिख सकते हैं, बाकी कोई भी promise note payable to bearer नहीं लिख सकता। अब इसका मतलब क्या हुआ, देखो एनआई एक्ट जो है ना वो तो क्या बोलता है, प्रॉमिस नोट आप बियरर लिख सकते हो, ऑर्डर बियरर दोनों हो सकता है, लेकिन आरबीआई एक्ट ने मना कर दिया कि नहीं लिख पाएंगे, तो कौन किसको प्रिवेल करेगा, कौन किसको ओवरराइड करेगा, यहां पे आरबीआई एक्ट ओवरराइड करेगा एनआई एक्ट को। इसका मतलब क्या हुआ, एनआई एक्ट में भले लिखा हुआ है कि promise note payable to bearer हो सकता है, लेकिन ये पढ़ने के बाद हम बोल सकते हैं कि प्रॉमिस नोट कभी भी पेबल टू बियरर नहीं हो सकता। इसका मतलब प्रॉमिस नोट केवल कौन सा होगा, ऑर्डर होगा, क्योंकि आरबीआई एक्ट ने इसको मना कर दिया। आगे बढ़िए, नेक्स्ट पॉइंट है स्टैंपिंग। कोई भी प्रॉमिस नोट जो होता है ना बेटा, उसमें स्टैम्प लगाना पड़ेगा, और ये स्टैम्प कितना लगेगा, तो इसके लिए एक अलग से एक्ट है इंडियन स्टैम्प एक्ट, और उसमें जितना वैल्यू का जो प्रॉमिस नोट होता है ना उसके ऊपर एक परसेंट रहता है, वो परसेंट आपको स्टैम्प लगाना पड़ेगा, टिकट लगाना पड़ेगा। वो एक्चुअली में क्या है, गवर्नमेंट का एक टैक्स है जो आपको पे करना पड़ेगा। तो प्रॉमिस नोट वैलिड तभी होगा जब उसके ऊपर स्टैम्प लगाओ। अभी देखिए कुछ एग्जाम्पल है यहाँ पे, I promise to pay B और ऑर्डर रुपीज फाइव हंड्रेड, है ना, मैं मतलब बी और ऑर्डर को मैं पांच सौ रुपये देता हूं, तो आपने ये, ये जो प्रॉमिस नोट है ये एक तो ऑर्डर वाला है क्योंकि आपने ऑर्डर लिखा, अमाउंट यहाँ पे सर्टेन दिख रहा है, पर्सन का नाम सर्टेन है, तो ये बिल्कुल वैलिड है। अगला पॉइंट है I promise to pay B rupees five hundred seven days after D's death, ये भी वैलिड है क्योंकि आपने एक इवेंट लिखाई, वो इवेंट क्या है, सर्टेन है, तो ये दोनों वैलिड होगा। अगला पॉइंट देखिए बिल्स ऑफ एक्सचेंज का डेफिनेशन। प्रॉमिस नोट और बिल ऑफ एक्सचेंज में मेन फर्क क्या होता है, जैसे मान लीजिए सर अगर मैं बात करता हूं कि ए ने बी को अपना गुड्स बेचा तो ये सेलर हो गया और ये, अ, बायर हो गया, तो प्रॉमिसरी नोट जो होता है ना वो बायर लिखता है क्योंकि बायर को पे करना होता है तो वो प्रॉमिस करता है कि मैं आपको पे करने का प्रॉमिस करता हूं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि ए बोलता है कि मैं आपके ऊपर एक डॉक्यूमेंट लिखता हूं, तो ए कौन है जिसको पैसा लेना है, वो क्रेडिटर है।
तो वो जो डॉक्यूमेंट अपने डेटर पे लिखता है उसको बोलते हैं बिल ऑफ एक्सचेंज। मतलब बड़ा फर्क क्या हो गया, प्रॉमिस नोट लिखता है डेटर और बिल ऑफ एक्सचेंज लिखता है क्रेडिटर, लेकिन दोनों का जो नेचर है वो ऑलमोस्ट सेम है। देखिए क्या लिखा है डेफिनेशन में, देखो बिल ऑफ एक्सचेंज एक इंस्ट्रूमेंट है जो कि राइटिंग में होना चाहिए, उधर भी था। अनकंडीशनल ऑर्डर, उसमें लिखा था कि अनकंडीशनल अंडरटेकिंग, यहां पे लिखा है अनकंडीशनल ऑर्डर क्योंकि यहां पे पेमेंट करने का ऑर्डर दिया जाता है, वहां पे प्रॉमिस करना, पेमेंट करने का प्रॉमिस होता है, यहां पे ऑर्डर होता है। अगला पॉइंट है साइन बाय मेकर ड्रॉ, जो भी प्रॉमिस नोट, जो भी बिल ऑफ एक्सचेंज को लिख रहा है, तो बिल ऑफ एक्सचेंज को लिखता कौन है, क्रेडिटर। तो जो क्रेडिटर है वो लिखने के बाद अपना साइन करेगा। Pay to pay certain sum of money, same है, पे मनी में होना चाहिए, मनी सर्टेन होना चाहिए, टू सर्टेन पर्सन और ऑर्डर और बियरर, मतलब बिल्कुल सेम टू सेम डेफिनेशन है, थोड़ा बहुत जो डिफरेंस है। अब यहां पे आइए, बिल्स ऑफ एक्सचेंज का अदर एसेंशियल क्या है। देखो बिल ऑफ एक्सचेंज का जो एसेंशियल है, मतलब जो इंपॉर्टेंट चीज है वो बहुत सारी, तो वो पॉइंट है जो प्रॉमिस नोट में ऑलरेडी पढ़ चुके हो, सेम टू सेम आएगा, और कुछ पॉइंट इसमें अलग है। तो पहले सेम पॉइंट कौन कौन सा है देखो आप, जैसे वो राइटिंग में होना चाहिए, ये भी राइटिंग में होना चाहिए, ओरल वैलिड नहीं होगा, अनकंडीशनल वो भी होना चाहिए, ये भी अनकंडीशनल होना चाहिए, पेमेंट करने का सर्टेनिटी होना चाहिए, अमाउंट सर्टेन होना चाहिए, मनी में होना चाहिए, स्टैंपिंग होना चाहिए, बिल्कुल सेम टू सेम है, ठीक है। अब अलग पॉइंट क्या है, ऑर्डर। देखो प्रॉमिसरी नोट में पेमेंट करने का प्रॉमिस होता है, जबकि बिल ऑफ एक्सचेंज में पेमेंट करने का ऑर्डर होता है, लेकिन ऑर्डर वर्ड यूज करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे वहां प्रॉमिस वर्ड यूज करने की आवश्यकता नहीं थी, यहां ऑर्डर वर्ड यूज करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आपका इंटेंशन पेमेंट करने का ऑर्डर होना चाहिए। इसके बाद इसमें ड्रॉवर साइन करता है। अब यहां पे तीन पार्टी होती है सर, बिल ऑफ एक्सचेंज में तीन पार्टी होती है, प्रॉमिस नोट में केवल दो पार्टी होती है, इसमें तीन पार्टी कौन हो गया, ड्रॉवर, ड्रॉई और पे। ये तीन पार्टी कैसे हो गई, ड्रॉवर मतलब जो लिख रहा है बिल ऑफ एक्सचेंज, जो क्रेडिटर है। ड्रॉई मतलब क्या हुआ, जिसको ऑर्डर दे रहे हैं हम वो ड्रॉई हो गया, जिसके ऊपर बिल ऑफ एक्सचेंज लिख रहे हैं। और पेई मतलब कौन, जिसको पेमेंट मिलने वाला है। तो कई बार क्या होता है, मान लीजिए ए को बी से पैसा लेना है, तो ए ने बिल ऑफ एक्सचेंज ड्रॉ किया बी पर, तो ए बन गया ड्रॉवर, ठीक है, बी बन गया ड्रॉई। अब ये ए क्या बोल सकता है, ए बोल सकता है कि पैसा मुझे दो, तो उस केस में पेई भी ए बन गया, ड्रॉवर भी ए, पेई भी ए। लेकिन कई बार क्या होता है, ए किसी और का भी नाम लिख सकता है, ए बोल सकता है कि मेरा पैसा, मेरे को जो तुमसे पैसा लेना तुम सी को देना, तो उस केस में पेई कौन बन गया, सी। इसका मतलब क्या हुआ, ये जो, ये जो ड्रॉवर और पेई है ना, ये दोनों सेम भी हो सकते हैं, अलग-अलग भी हो सकते हैं। आगे बढ़िए, आरबीआई एक्ट का सेक्शन 31, ये जो आरबीआई एक्ट है ना, उसका सेक्शन 31 प्रॉमिस नोट में क्या लिखा था कि promise note payable to bearer हो ही नहीं सकता। यहां पे क्या लिखा है, bill of exchange can not be payable to bearer on demand. थोड़ा सा फर्क आ गया, वहां पे लिखा था कि promise note can not be payable to bearer, payable to bearer हो ही नहीं सकता। यहां पे क्या लिखा, payable to bearer on demand नहीं हो सकता। अब ये थोड़ा सा समझ लेते हैं, यहां पे जो ऑन डिमांड का मतलब क्या हुआ। देखिए कोई भी, कोई भी जो TRANSACTION INSTRUMENT है ना, कोई भी TRANSACTION INSTRUMENT दो प्रकार का हो सकता है, ये वैसे आगे कवर होगा लेकिन थोड़ा सा मैं बता दूं, कोई भी TRANSACTION INSTRUMENT दो प्रकार का हो सकता है, एक हो सकता है टाइम और एक हो सकता है डिमांड।
टाइम का मतलब क्या हुआ? अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT में लिखा है कि इसका पेमेंट तीन महीने के बाद पेबल होगा या दस दिन के बाद पेबल होगा, तो उसको बोलते हैं टाइम। तो इसका मतलब क्या हुआ, उसका पेमेंट तीन महीने के बाद या दस दिन के बाद ही होगा, ये टाइम हो गया। और डिमांड का मतलब क्या हुआ, अगर आपने डिमांड का बोलते हैं मालूम, अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT में आपने कोई टाइम लिमिट नहीं लिखा, जैसे कि एग्जांपल लेता हूं, मैंने आपको एक प्रॉमिस नोट लिखा, मैंने उसमें बोला कि I promise to pay ten thousand rupees full stop, मतलब मैंने कोई टाइम मेंशन नहीं किया, तो उस केस में it is payable on demand. या कई बार क्या होता है, हम लोग लिखते हैं, <clears throat> हम लोग जब प्रॉमिस नोट वगैरह लिखते हैं ना, बिल ऑफ एक्सचेंज वगैरह, तो हम लोग लिख ही देते हैं साफ साफ, हम लोग ऐसा लिख ही देते हैं कि it is payable on demand. क्या लिख देते हैं, it is payable on demand. तो ये आप टाइम मेंशन नहीं करो या साफ साफ लिख दो, जैसे मैं लिख रहा हूं I promise to pay ten thousand rupees to mister B which will be payable on demand, तो इसको बोलते हैं डिमांड। अब ये डिमांड का पैसा कब मिलेगा? देखो टाइम का पैसा कब मिलता है, उतने समय के बाद, तीन महीने के बाद या दस दिन के बाद। लेकिन, लेकिन डिमांड में पेमेंट होगा कभी भी, जब डिमांड करेगा, मतलब मैंने अगर आपको प्रॉमिस नोट दिया ना, तो आप जब मेरे पास आओगे तो मुझे पेमेंट करना पड़ेगा। तो अब जरा यहां पे देखो बिल ऑफ एक्सचेंज के बारे में यहां पे आरबीआई एक्ट में क्या लिखा है, payable to bearer on demand नहीं हो सकता। इसका मतलब क्या हुआ, payable to bearer on time हो सकता है। मतलब अगर मैं बिल ऑफ एक्सचेंज ऐसा लिखता हूं कि पेबल टू ए और बियरर, मतलब ये बियरर हो गया ten thousand rupees after three month, तो थ्री मंथ लिख दिया मतलब टाइम हो गया ना, तो ये वैलिड होगा, ठीक है, जबकि promise note payable to bearer हो ही नहीं सकता। आगे बढ़िए sir, acceptance. Bill of exchange एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें, जिसमें लिखता ड्रॉवर है, ड्रॉवर लिखता है, लेकिन लिखता किसके ऊपर है, ड्रॉई के ऊपर। तो ड्रॉई का नाम लिखेगा कि मैं तुमको पेमेंट करने का ऑर्डर देता हूं, तो उसके बाद आपको ड्रॉई का, ड्रॉई का साइन भी करवाना पड़ेगा, ठीक है, मैच्योरिटी के पहले पहले। तो जैसे ही ड्रॉई साइन करता है, साइन करता मतलब क्या हुआ, उसने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ मैं आपको पेमेंट करूंगा। तो जैसे ही वो एक्सेप्ट करता है तब जाके वो इंस्ट्रूमेंट जो होता है ना वो, आ, मतलब ड्रॉई लायबल होता है। तो बिल ऑफ एक्सचेंज में एक्सेप्टेंस मस्ट होता है, जबकि प्रॉमिस नोट में एक्सेप्टेंस का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। अभी दोनों के बीच में डिफरेंस जो है वो आप लोग कर लीजिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला इसमें कॉन्सेप्ट है पेमेंट इन ड्यू कोर्स। देखो पूरे के पूरे NEGOTIABLE INSTRUMENT में पेमेंट का बड़ा इंपॉर्टेंस है। <clears throat> पेमेंट का बड़ा इंपॉर्टेंस है मतलब क्या हुआ कि कोई भी NEGOTIABLE INSTRUMENT, जैसे मान लीजिए कोई प्रॉमिसरी नोट है, ये ए ने बी को दिया, बी ने सी को दिया, डी सी ने डी को दिया। अब हर प्रॉमिसरी नोट का एक मैच्योरिटी डेट होता है। मान लीजिए तीस अक्टूबर मैच्योरिटी डेट है, मतलब जिस दिन उसको पेमेंट मिलने वाला है, तो आप इसके पास जाओगे और ये पेमेंट करेगा ए, मान लीजिए, तो ये पेमेंट जो है ना, जो ए करेगा वो पेमेंट इन ड्यू कोर्स होना चाहिए। अगर आपने पेमेंट इन ड्यू कोर्स का मतलब क्या हुआ, प्रॉपर तरीके से, तो अगर आप पेमेंट इन ड्यू कोर्स करोगे तभी आपका पेमेंट वैलिड माना जाएगा। अगर आपने पेमेंट प्रॉपर तरीके से नहीं किया तो हो सकता है आपको दोबारा भी पेमेंट करना पड़ जाए। तो ये हर, हर जो भी पर्सन पेमेंट करने वाला है उसको ध्यान रखना चाहिए कि वो पेमेंट इन ड्यू कोर्स करे। तीनों कंडीशन अगर सेटिस्फाइड होती है तो ये माना जाएगा कि वो payment, payment in due course है। पहला पॉइंट क्या लिखा है, एपरेंट टेनर। टेनर का मतलब यहां पे इंटेंशन।
इसका दो मतलब है, मतलब आपको जब पेमेंट करना है ना तो आपको दो बातों को ध्यान रखना है। एपरेंट टेनर का मतलब क्या हुआ, आपको इंटेंशन के हिसाब से, मतलब इंस्ट्रूमेंट का जो, जो इंटेंशन था ना, इरादा था ना, उसको ध्यान में रखते हुए पेमेंट करना चाहिए। इसका दो मतलब क्या है, पहला तो भैया पेमेंट मैच्योरिटी डेट को है उसके बाद करो, मतलब उसके पहले पेमेंट मत करो, मैच्योरिटी डेट है उसके बाद करो। दूसरा पेमेंट मनी में करो, काइंड में मत करो, फॉरेन करेंसी में मत करो। ये दो बातों को ध्यान रखो। अगर आपने इन दो बातों को ध्यान नहीं दिया और पेमेंट कर दिया तो उस पेमेंट को क्या बोलेंगे, पेमेंट इन नॉट, ये पेमेंट इन ड्यू कोर्स नहीं है, इसका मतलब आपको दोबारा भी पेमेंट करना पड़ सकता है। अगला पॉइंट है टू पोजीशन, मतलब पेमेंट किसको करोगे भैया, आप पेमेंट उसी पर्सन को करो जिसके पास इंस्ट्रूमेंट का, जो, जो इंस्ट्रूमेंट का होल्डर है, मतलब जिसके नाम से इंस्ट्रूमेंट लिखा है, जिसके पास है वो इंस्ट्रूमेंट, उन्हीं पर्सन को या उसके एजेंट को पेमेंट करो, कोई दूसरे पर्सन को पेमेंट मत करो। और तीसरा पॉइंट है पेमेंट गुड फेथ में करो। गुड फेथ का मतलब क्या हुआ, जब आप पेमेंट करते हैं ना तो अगर आपको डाउट हो रहा है कि ऐसा लगता है कि आदमी ठीक नहीं है जो पेमेंट लेने आ रहा है, वो ट्रू ओनर नहीं है, मतलब नेग्लिजेंटली पेमेंट मत करो, लापरवाही से पेमेंट मत करो। अगर कोई भी सस्पिशियस सर्कमस्टांसेस है तो थोड़ा सा इंक्वायरी करना चाहिए, ठीक है। या कुछ भी डाउट आ रहा है ना कि भले इंस्ट्रूमेंट इसके पास है लेकिन ये ओनर जैसा लग नहीं रहा है, ऐसा कुछ भी डाउट आ रहा है तो उस केस में पेमेंट मत करो। अगर आपने फिर भी पेमेंट कर दिया ना तो उस केस में, उस केस में आपको दोबारा पेमेंट करना पड़ सकता है। तो इसके साथ ये आपका चैप्टर नंबर 1 ओवर। चलिए अगला चैप्टर लेते हैं, मैच्योरिटी ऑफ NEGOTIABLE INSTRUMENT। सीधा चेक का चैप्टर बाद में लेंगे। मैच्योरिटी, कोई भी NEGOTIABLE INSTRUMENT में अगर जो टाइम इंस्ट्रूमेंट है उसमें मैच्योरिटी डेट होती है, उसको कैलकुलेट करना पड़ता है, ये पूरा चैप्टर उसी के ऊपर है। तो मैच्योरिटी डेट का मतलब क्या होता है, जिस दिन पेमेंट मिलने वाला है उसको बोलते हैं मैच्योरिटी डेट। इंस्ट्रूमेंट दो टाइप का हो सकता है, एक डिमांड और दूसरा टाइम। डिमांड का मतलब कैसे पता चलेगा कि वो डिमांड है, यहाँ सेक्शन 21 है। अगर कोई भी NEGOTIABLE INSTRUMENT में कोई टाइम मेंशन नहीं है तो डिमांड होगा, या इंस्ट्रूमेंट में साफ साफ लिखा है कि it is payable on demand on presentment at sight, तो इसका मतलब वो डिमांड है। तो डिमांड का मतलब क्या हुआ, जिस दिन डिमांड करेंगे उस दिन पेमेंट होगा, मतलब यहां पे मैच्योरिटी डेट का कोई कैलकुलेशन नहीं होगा। लेकिन टाइम का मतलब क्या हुआ, अगर आप कोई भी NEGOTIABLE INSTRUMENT में कुछ टाइम मेंशन किए हो तो टाइम होगा। जैसे आपने लिखा 10 दिन के बाद या 3 महीने के बाद पेबल होगा तो टाइम हो गया। तो यहां पर आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि मैच्योरिटी डेट कैसे निकलती है, जितने महीने के बाद लिखा है वो दिन और प्लस 3 ग्रेस डेज एक्स्ट्रा मिलता है, 3 दिन जोड़ने के बाद जो डेट आएगा वो आएगा मैच्योरिटी डेट। आगे कैलकुलेशन है उसका। सेक्शन 22 मैच्योरिटी डेट के बारे में डेफिनेशन बोलता है। इसका मतलब क्या हुआ, मैच्योरिटी डेट का मतलब क्या हुआ कि इसका मतलब ये है कि जिस दिन उसका पेमेंट ड्यू होगा, the date on which instrument is express to be payable plus 3 grace days. मतलब मैच्योरिटी डेट का एक फॉर्मूला याद कर लो, the date on which NEGOTIABLE INSTRUMENT is express to be payable plus 3 grace days is equal to date of maturity. जो चेक होता है ये हमेशा पेबल ऑन डिमांड होता है, इसका मतलब मैच्योरिटी डेट का कॉन्सेप्ट चेक में कभी भी एप्लीकेबल नहीं होगा।
तो कुल मिला के जो मैच्योरिटी डेट का कैलकुलेशन है वो केवल किसके ऊपर एप्लीकेबल होगा, प्रॉमिस नोट और बिल ऑफ एक्सचेंज में, और वो भी कब, जब वो टाइम इंस्ट्रूमेंट होगा तब। अगला पॉइंट देखिए, कैलकुलेशन कैसे होते हैं एमडी का, 23 से लेकर 25, ये तीन सेक्शन इसके लिए बनाए गए। तीन सेक्शन किसके बारे में, पहला, अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT is payable after certain number of month, लिखा है कि इसका पेमेंट 3 महीने के बाद होगा, तो 23 का कैलकुलेशन कैसे होगा, देखो आप 3 महीने के बाद मतलब कब कैसे कैलकुलेट होगा, तो आपको सबसे पहले देखना पड़ेगा कि उतने महीनों के बाद, उतने महीनों के बाद करस्पॉन्डिंग डेट अवेलेबल है कि नहीं। करस्पॉन्डिंग डेट का मतलब होता है सेम डेट। अगर उतने महीनों के बाद सेम डेट अवेलेबल है तो उस केस में क्या होगा, तो that corresponding date, वो जो करस्पॉन्डिंग डेट जो सेम डेट है वो plus 3 grace days add करेंगे तो आएगा मैच्योरिटी डेट। जैसे एग्जांपल यहां पे लिखा है मैंने, अगर एक इंस्ट्रूमेंट 15 जनवरी को लिखा गया है और ये पेबल है 2 महीने के बाद, तो कैलकुलेशन कैसे होगा, 15 जनवरी के बाद 2 महीने ऐड कर लो तो 15 फरवरी 15 मार्च, मतलब 2 महीना मतलब मार्च है, तो मार्च में 15 तारीख जो है ना, ये 15 मार्च जो है इसको बोलते हैं करस्पॉन्डिंग डेट। 2 महीने के बाद करस्पॉन्डिंग डेट है, उसमें 3 दिन ऐड कर दो तो 3 डेज ग्रेस डेज ऐड करेंगे तो 18 मार्च जो आए ना, ये आ गया आपका मैच्योरिटी डेट, मतलब पेमेंट 18 मार्च या उसके बाद ही होगा। अब कई बार ऐसा हो सकता है कि करस्पॉन्डिंग डेट अवेलेबल नहीं है, करस्पॉन्डिंग डेट अवेलेबल नहीं है तो उस केस में क्या करना है, तो लॉ बोलता है कि उस मंथ का जो लास्ट डेट है उसको बेस डेट लो और वहां पे 3 दिन जोड़ दो। एग्जाम्पल देखो क्या लिखा है, अगर एक NEGOTIABLE INSTRUMENT 31 जनवरी को लिखा और लिखा है कि 3 महीने के बाद पेबल है, तो अब जरा हिसाब लगाओ, 31 जनवरी के बाद 3 महीने जोड़ो, 31 जनवरी के बाद 31 फरवरी, नहीं ये तो हो नहीं सकता, खैर जो भी है बीच का कोई मतलब ही नहीं अपने को। 31 फरवरी ऐसे ही बोलने के लिए बोले, मार्च अप्रैल, मतलब 3 महीने जोड़ेंगे तो ये कितना हो गया, ये आ गया 31 अप्रैल आना चाहिए, पर 31 अप्रैल तो है नहीं, तो यहां बोलेंगे करस्पॉन्डिंग डेट नहीं है। तो अप्रैल कितने महीने का होता है, 30, तो last date of that month है मतलब 30 तारीख प्लस 3 दिन को ऐड कर लोगे तो यहां पे आ जाएगा 3rd में, तो यहां पर आंसर आ जाएगा 3rd में। ये हो गया मंथ के बाद पेबल है। अगला पॉइंट देखिए, if the NEGOTIABLE INSTRUMENT is payable after certain number of days, तो 24 का लॉ एप्लीकेबल होगा। कुछ दिनों के बाद, जैसे आपने लिख दिया एक NEGOTIABLE INSTRUMENT आपने लिखा और आपने बोला ये पेबल है 10 दिन के बाद, 15 दिन के बाद, तो यहां पर क्या लिखा है, the date on which NEGOTIABLE INSTRUMENT is drawn और एक्सेप्टेड will be excluded, और 3 डेज तो यहां पर भी ऐड करना पड़ेगा। मतलब एक ही बात ध्यान रखना है, अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT आपको दिनों के बाद लिखते हैं तो इन that case आपको एक दिन को छोड़ना पड़ता है, 1 डे will be excluded. जहां से आप कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं ना उस दिन को काउंटिंग में नहीं लेना है। जैसे एग्जांपल क्या लिखा है, अगर एक NEGOTIABLE INSTRUMENT 7 जनवरी को लिखा गया है, ठीक है, और 15 दिन के बाद पेबल है, तो जब आप काउंटिंग करोगे ना तो 7 तारीख को काउंटिंग में मत लेना, मतलब आप काउंटिंग कहां से करेंगे, आठ, 8 तारीख से काउंटिंग करो। तो इसका सिंपल तरीका क्या होता है, 7 जनवरी के बाद 15 दिन जोड़ दो तो ये हो गया 22 जनवरी। तो 7 तारीख को गिनना नहीं है तो 15वां दिन क्या होगा, 22 जनवरी। इसमें आपको 3 दिन को ऐड करना है, 3 ग्रेस डेज ऐड कर दो तो आंसर क्या हो जाएगा, 25 जनवरी। ये आ गया आपका मैच्योरिटी डेट।
और इसका आखिरी सेक्शन है, अगर मैच्योरिटी डेट जो आप कैलकुलेट करके निकाल रहे हैं, सेक्शन 25 क्या बोलता है, अगर उस दिन पब्लिक हॉलीडे आ गया तो क्या हो गया भाई? पब्लिक हॉलीडे का मतलब क्या हुआ, संडे और any other day declared by central government as public holiday. ध्यान रखना नेशनल हॉलीडे वर्ड नहीं है, पब्लिक हॉलीडे है। तो अगर, अगर जो मैच्योरिटी डेट है वो पब्लिक हॉलीडे आ गया तो उस केस में इंस्ट्रूमेंट कब पेबल होगा, नेक्स्ट प्रीसीडिंग बिजनेस डे। मतलब क्या हुआ, अगर मैच्योरिटी डेट संडे आ गया तो संडे के एक दिन पहले मतलब सैटरडे, सैटरडे को पेबल होगा। पर मान लो सैटरडे को 26 जनवरी है तो उसके एक दिन और पहले मतलब 25 जनवरी को पेबल होगा। तो वर्ड क्या आ गया, नेक्स्ट प्रीसीडिंग बिजनेस डे। लेकिन कई बार क्या होता है, कोई दिन ऐसा भी होता है जो पहले से पब्लिक हॉलीडे डिक्लेयर नहीं है, पर अचानक से, अचानक से पब्लिक हॉलीडे डिक्लेयर हो गया, तो तीन वर्ड आता है अचानक से के लिए, इमरजेंसी, अनफोर्सिन और सडन। तो उस केस में इंस्ट्रूमेंट कब पेबल होगा, next succeeding business day, next succeeding business day. For example अगर नाइन्थ अक्टूबर को मैच्योरिटी डेट है, नाइन्थ अक्टूबर कोई पब्लिक हॉलीडे नहीं है, लेकिन अचानक से पब्लिक हॉलीडे डिक्लेयर हो गया तो इसका पेमेंट होगा 10 अक्टूबर को। और अगर 10 अक्टूबर को संडे आ गया मान लो, तो उस केस में 11 अक्टूबर को। तो एक में पहले जाते हैं और एक में बाद में आते हैं। तो ये हो गया आपका चैप्टर नंबर 3 मैच्योरिटी का कॉन्सेप्ट। <clears throat> अगले चैप्टर के ऊपर बात करते हैं। इस चैप्टर का नाम है नेगोशिएशन। मैंने क्या किया, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को अलग-अलग चैप्टर में डिवाइड कर लिया। अगला कॉन्सेप्ट हम डिस्कस करने वाले हैं नेगोशिएशन के बारे में। नेगोशिएशन का मतलब क्या होता है, ट्रांसफर करना। हमको मालूम है कोई भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का मतलब ही होता है कि एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो एक पर्सन दूसरे को, दूसरा तीसरे को, तीसरा चौथे को, ऐसा कितने बार भी ट्रांसफर हो सकता है। तो अब एक सवाल है कि नेगोशिएशन होता कैसे, तो नेगोशिएशन का मीनिंग सेक्शन नंबर 14 क्या लिखा है, अगर कोई नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफर किया जाता है किसी दूसरे पर्सन को ताकि वो पर्सन होल्डर बन जाए। अब देखिए होल्डर का मतलब क्या हुआ भाई, जैसे मान लीजिए ए ने प्रॉमिस नोट बी को दिया लिखकर, तो बी के पास इंस्ट्रूमेंट है ना, मतलब बी को पैसा रिकवर करने का राइट है। जिस व्यक्ति को पैसा रिकवर करने का राइट होता है ना, उस पर्सन को बोलते हैं होल्डर। अब ये इंस्ट्रूमेंट बी के पास है, बी के पास दो ऑप्शन है, या तो बी मैच्योरिटी तक अपने पास रखे या उसको किसी और को ट्रांसफर कर दे। तो बी ने इसको सी को ट्रांसफर कर दिया, इसका मतलब क्या हुआ, अब ये होल्डर बी नहीं रहा बल्कि बी ने अपना अधिकार किसको दे दिया, सी को, तो सी होल्डर बन गया। तो नेगोशिएशन का मतलब ही क्या हो गया, जब एक पर्सन दूसरे पर्सन को ट्रांसफर करता है ताकि जो ये होल्डर है वो अपना होल्डर होने का अधिकार किसी और को ट्रांसफर कर दे, तो हम उसको बोलते हैं नेगोशिएशन। क्या बैंक में आप सेफ कस्टडी में जब आप कोई नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट रखते हो तो क्या वो बैंक होल्डर बनता है क्या? आंसर है नो, क्योंकि अधिकार आपका है, आपने बैंक को अपना अधिकार ट्रांसफर नहीं किया, वो तो सेफ कस्टडी में रखने के लिए दिया है। नेगोशिएशन होगा कैसे भाई, एक पर्सन दूसरे पर्सन को एनआई ट्रांसफर करेगा तो करेगा कैसे, उसके दो तरीके ये हम पढ़ चुके हैं। अगर बियरर है तो केवल डिलीवरी के द्वारा, और अगर ऑर्डर है तो आपको दो काम करना पड़ता है, एक एंडोर्समेंट करना पड़ता है और दूसरा डिलीवरी करना पड़ता है, जो मैंने चैप्टर 1 में आपको बताया। अब दो वर्ड होता है, एक है नेगोशिएशन और एक है असाइनमेंट। इसको आपके स्टडी मैट में पहले लिखा था लेकिन अभी हटा दिया गया है उसके डिफरेंसेस। ये समझ लो नेगोशिएशन जो है ना, मतलब आपके पास अगर कोई भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है आप इसको ट्रांसफर करना चाहते हैं तो दो अलग अलग कानून है इंडिया में जिसके द्वारा आप ट्रांसफर कर सकते हैं। एक आप एनआई एक्ट को फॉलो कर लो, तो एनआई एक्ट के अनुसार अगर आपको ट्रांसफर करना है तो ये ऊपर में जो तरीके दिए उसके अनुसार ट्रांसफर करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन एक अलग एक्ट है transfer of property act, TOPA, transfer of property act, उसमें भी एक तरीका दिया, लेकिन वो तरीका थोड़ा सा फॉर्मेलिटी वाला है, ज्यादा फॉर्मल है, उसमें आपको स्टैम्प पेपर लेना पड़ता है, कोर्ट में जाना पड़ता है, तो वो सब फॉर्मेलिटी है। तो कोई भी NEGOTIABLE INSTRUMENT दो थे उसको जो अगर आप ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में ट्रांसफर करते हैं ना, तो वहां पे, वहां पे नेगोशिएशन वर्ड नहीं है, बल्कि वर्ड क्या लिखा है, असाइनमेंट, तो उसको बोलते हैं असाइनमेंट। और NEGOTIABLE INSTRUMENT में आप ट्रांसफर करेंगे उसको बोलते हैं नेगोशिएशन। अब अगला वर्ड है एंडोर्समेंट, सेक्शन 15। देखो एक बात हमको समझ आ रहा है कि अगर आपके पास कोई ऑर्डर NEGOTIABLE INSTRUMENT है तो उसको अगर आप किसी और को ट्रांसफर करोगे ना तो आपको दो काम करना पड़ता है, एक एंडोर्समेंट करना पड़ेगा, दूसरा डिलीवरी करना पड़ेगा। तो ये एंडोर्समेंट वर्ड का मतलब क्या है ये हम लोग यहां पे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए एंडोर्समेंट का मतलब क्या लिखा है यहां पे, एंडोर्समेंट का मतलब है अगर कोई होल्डर NEGOTIABLE INSTRUMENT पे साइन करता है, अब ये साइन कहां पे करेगा, देखो मैंने एग्जांपल जो दिया ना, जैसे मान लीजिए ए इसको बी को ट्रांसफर करना चाहता है तो वो क्या करेगा, एंडोर्समेंट करना मतलब क्या लिखेगा, पे टू बी, ए अपना नाम लिखकर साइन करेगा, इसको बोलते हैं एंडोर्समेंट करना, जिसमें सामने वाला का नाम लिखकर आप साइन करते हो। अब ये, ये एंडोर्समेंट होता कहां है, तो लॉ में क्या बोला, या तो NEGOTIABLE INSTRUMENT के फेस पे कर लो, या बैक पे कर दो, या इवन अलग से पेपर, कई बार इंस्ट्रूमेंट फिल हो जाता है, पूरा फुल हो गया, तो अलग से पेपर पर भी आप एंडोर्समेंट कर सकते हो। और इसका उद्देश्य क्या होना चाहिए, नेगोशिएशन करने के लिए। भाई आप ये क्यों कर रहे हो ऐसा, आप, आप ये इसलिए कर रहे हो ताकि आप बी को इसको ट्रांसफर करना चाहते हैं, तो इसको बोलेंगे एंडोर्समेंट। और यहां पे दो पार्टी हो गया, एक हो गया एंडोर्सर और दूसरा हो गया एंडोसी। जो ट्रांसफर कर रहा है वो एंडोर्सर, और जिसको ट्रांसफर किया जा रहा है, एंडोर्स किया जा रहा है, वो कहलाएगा एंडोसी। अगला पॉइंट देखिए, एसेंशियल क्या है, मतलब एक एंडोर्समेंट के वैलिड होने के लिए क्या-क्या बातें होनी जरूरी है। सबसे पहले बोला कंप्लीट एंडोर्समेंट होना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT 5000 रुपए का है, ठीक है, तो पूरा का पूरा ट्रांसफर होना चाहिए। मतलब ए जब बी को ट्रांसफर कर रहा है तो क्या लिखेगा, पे टू बी रुपीज 5000। लेकिन मान लो एक NEGOTIABLE INSTRUMENT है 5000 रुपए का, लेकिन आप ट्रांसफर करते समय क्या लिख रहे हो कि पे टू ए रुपीज 2000 ओनली, तो ये वैलिड नहीं होगा क्योंकि पार्शियल अमाउंट का ट्रांसफर वैलिड नहीं होता। अगला पॉइंट है जॉइंट होल्डर। जॉइंट होल्डर का मतलब क्या हुआ, अगर, अगर कोई जॉइंट होल्डर है, मतलब एक, एक, एक कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT दो या दो से ज्यादा लोगों के नाम से लिखा गया है, मतलब पेमेंट दो या दो से ज्यादा लोगों को मिलकर मिलने वाला है, तो जॉइंट होल्डर हो गए। अब ये जॉइंट होल्डर जब किसी और को ट्रांसफर करेंगे तो उसका ट्रांसफर करते समय साइन कौन करेगा? भाई मान लो आपने, आपने लिखा है कि पे टू ए एंड बी और एक्स ने यहां पर साइन किया, तो ये कौन हो गए, जॉइंट होल्डर। पेमेंट किसको मिलने वाला है, ए और बी को। अब मान लीजिए ए और बी आगे इसको वाई को ट्रांसफर करना चाहते हैं तो वो क्या लिखेंगे, पे टू वाई तो लिखेंगे, पे टू वाई तो लिखेंगे। अब यहां पे ए साइन करे या बी साइन करे या ए बी दोनों साइन करेंगे, करेंगे, इसके बारे में बात है।
तो यहाँ पे लॉ में साफ साफ क्या बोल दिया, जॉइंट होल्डर के केस में सबको साइन करना पड़ेगा, मतलब ए और बी दोनों को साइन करना पड़ेगा। लेकिन इसके दो एक्सेप्शन है, मतलब दो ऐसे केस हैं जहाँ पे दोनों को साइन करने की आवश्यकता नहीं है। पहला पॉइंट है, अगर ये दोनों आपस में पार्टनर है तो कोई एक भी साइन करेगा तो उसको वैलिड माना जाएगा। और दूसरा, if one is authorise by other, मान लीजिए ए और बी दोनों मिलकर बैठे और बी ने ए को ऑथराइज कर दिया कि ट्रांसफर का काम तू कर लेना, तूने साइन कर दिया तो मान लूँगा कि मैंने साइन कर दिया। तो ये दो ऐसे केस है जहाँ पे कोई एक भी साइन करेगा तो चलेगा। अगला पॉइंट है एंडोर्समेंट कहाँ पर होगा, तो एंडोर्समेंट TNEGOTIABLE INSTRUMENT पर भी हो सकता है, फेस पर, बैक पर, या अगर कोई स्पेस नहीं है तो अलग से पेपर पर भी कर सकते हो आप। अगला पॉइंट है साइन। साइन जो है ना वो फेस पर, बैक पर, सेपरेट स्लिप पर हो सकता है, मालूम है आपको। एंडोर्स वर्ड यूज करने की आवश्यकता नहीं है, आप ये लिख सकते हैं पे टू ए, पे टू बी, मतलब आई एंडोर्स टू वाई या ए बी, ऐसा लिखने की आवश्यकता नहीं है, केवल साइन करना सफिशिएंट होगा। और ये वैलिड तभी होगा, अरे भैया सोचो, मैंने आपके नाम से इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफर तो कर दिया, तो ट्रांसफर करने के बाद मुझे आपको, आपको डिलीवर करना पड़ेगा। अगर मैंने आपको डिलीवर नहीं किया, केवल आपका नाम लिखकर दे दिया और आप छीन के भग गए, तो ये वैलिड नहीं, नहीं होगा। डिलीवर करने का मतलब होता है जो एंडोर्सर होना है, जो एंडोर्सर है ना, वो एंडोर्स करने के बाद आपको खुद देगा, तब उसको डिलीवर माना जाएगा और ये तभी एंडोर्समेंट आपका कंप्लीट होगा। अब यहाँ पे एंडोर्समेंट के बहुत अलग-अलग टाइप्स हैं, इसके ऊपर वन बाय वन बात करते हैं। आइए देखो, सबसे पहला तरीका लिखा है ब्लैंक एंडोर्समेंट या जनरल एंडोर्समेंट। ब्लैंक एंडोर्समेंट का मतलब क्या होता है, जब मान लीजिए मैं एक एग्जांपल लूँगा, ए बी को जब ट्रांसफर कर रहा है मान लो, तो उसने क्या किया, पे टू, लिखना क्या चाहिए, पे टू बी, और ए अपना साइन करेगा। लेकिन कई बार क्या होता है, एंडोर्सर ने, मतलब ए ने साइन तो कर दिया, लेकिन ऊपर में बी का नाम नहीं लिखा, एंडोर्सी का नाम नहीं लिखा, तो उसको बोलते हैं ब्लैंक ट्रांसफर। तो जैसे ही ब्लैंक ट्रांसफर होता है ना, तो उसका इफेक्ट क्या होता है कि वो जो ऑर्डर इंस्ट्रूमेंट है ना, वो कन्वर्ट हो जाता है बियरर इंस्ट्रूमेंट में। अगला पॉइंट है फुल, फुल एंडोर्समेंट। फुल का मतलब क्या होता है, जहाँ पर एंडोर्सर अपना साइन करके एंडोर्सी का नाम भी लिखता है, उसको बोलते हैं फुल ट्रांसफर। अगला पॉइंट है रेस्ट्रिक्टिव ट्रांसफर। नाम से ही समझ आ रहा है, रेस्ट्रिक्शन लगाना, मतलब अगर एंडोर्समेंट करते समय एंडोर्सर जो होता है ना, वो रेस्ट्रिक्शन लगा देता है। जैसे मान लीजिए ए बी को जब ट्रांसफर कर रहा है तो क्या लिख रहा है, पे टू बी ओनली, और ये अपना साइन करता है, मतलब अब क्या हुआ, वो जो बी है ना वो आगे ट्रांसफर नहीं कर पाएगा, रेस्ट्रिक्शन लगा दिया, तो इसको बोलेंगे रेस्ट्रिक्टिव ट्रांसफर। अगला पॉइंट है पार्शियल ट्रांसफर। पार्शियल का मतलब क्या हुआ, जैसे अगर एक इंस्ट्रूमेंट 5000 का है और वो जो एंडोर्सर है ना वो पार्ट अमाउंट का ट्रांसफर कर रहा है, वो कर रहा है, वो लिख रहा है पे टू बी रुपीज 2000 ओनली, तो 5000 में 2000 करोगे तो ये वैसे तो वैलिड नहीं है, ये वैलिड नहीं होता पार्शियल एंडोर्समेंट, अभी अपन ने किया, लेकिन एक केस में वैलिड हो सकता है। और वो केस क्या है भाई, मान लो 5000 का इंस्ट्रूमेंट था, ठीक है, और 5000 में से वो जो पार्टी थी ना जिसको पेमेंट करना था, एक पार्टी होती है जिसको पेमेंट करना था, उसने मान लीजिए 3000 रुपए पहले ही पेमेंट कर दिया मैच्योरिटी डेट के पहले, तो मेरे को तीन हजार रुपए मिल चुका है। अब पांच में तीन हजार तो मेरे को मिल चुका है, तो मुझे अब लेना कितना है, दो हजार रुपए। तो अब तीन हजार मिलने के बाद एक्चुअल में वो इंस्ट्रूमेंट हो ही दो हजार रुपए के लिए गया है, तो अब जब मैं आगे किसी को ट्रांसफर करूंगा तो, तो दो हजार का ट्रांसफर करूंगा ना, तो मैं लिखूंगा पे टू बे रुपीज टू थाउजेंड। तो ये जो है ना ये वैलिड होगा। ये दिखने में पार्शियल है क्योंकि लिखा हुआ पांच हजार का है पर तीन हजार रुपए मिल चुका है ना, तो ये वही लिख रहा है अगर पार्ट अमाउंट ऑलरेडी पेड हो चुका है और NEGOTIABLE INSTRUMENT बैलेंस अमाउंट के लिए ट्रांसफर किया गया, जितना बैलेंस बच गया मतलब दो हजार बच गया ना, तो पूरा दो हजार के लिए आप ट्रांसफर करोगे तो ये बिल्कुल वैलिड होगा। अगला पॉइंट है कंडीशनल। अब यहां पे ये ध्यान रखना, कंडीशनल का मतलब क्या हुआ कि अगर एंडोर्सर एंडोर्स करते समय कुछ कंडीशन लगाता है तो उसको बोलते हैं कंडीशनल। अब ये जो, ये जो तीनों पॉइंट है ना, ये कंडीशनल के तीनों पॉइंट हो गए, तीन एग्जांपल हो गए मान लीजिए, ये तीनों को बोलते हैं कंडीशनल एंडोर्समेंट। ठीक है, क्या क्या तीन पॉइंट है, सेंस रिकोर्स, फैकल्टेटिव और सेंस फ्रेज। तीनों का मतलब क्या हुआ, ये सब में कंडीशन लगा रहा है, कौन लगा रहा है, एंडोर्सर। तो जब एंडोर्सर एंडोर्समेंट करते समय कुछ कंडीशन लगाता है तो उसको बोलते हैं कंडीशनल। ये तीन पॉइंट में डिवाइडेड है। पहला सेंस रिकोर्स। सेंस रिकोर्स का मतलब क्या होता है, अगर एंडोर्सर एंडोर्स करते समय अपनी लायबिलिटी को खत्म कर देता है तो उसको बोलते हैं सेंस रिकोर्स एंडोर्समेंट। ठीक है, तो सेंस रिकोर्स का मतलब क्या हुआ, एंडोर्सर लायबल नहीं होगा। और इसका मतलब ये हुआ कि अगर भविष्य में इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया तो उस केस में जो एंडोर्सर जिसने सेंस रिकोर्स एंडोर्समेंट किया है वो लायबल नहीं होगा, उसके ऊपर कोर्ट में केस नहीं हो सकता। अगला पॉइंट है, मतलब जो होल्डर है ना वो एंडोर्सर के ऊपर केस नहीं कर पाएगा। अगला पॉइंट है फैकल्टेटिव। ये सेंस रिकोर्स का जस्ट उल्टा है। सेंस रिकोर्स में एंडोर्सर अपनी लायबिलिटी खत्म करता है, फैकल्टेटिव में एंडोर्सर अपने अधिकारों को खत्म कर लेता है। तो ये वही लिख रहा है कि अगर एंडोर्स करते समय एंडोर्सर अपने अधिकारों को खत्म कर लेता है तो उसको बोलते हैं फैकल्टेटिव एंडोर्समेंट। जैसे फॉर एग्जांपल जब कोई इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर होता है ना, तो होल्डर की ड्यूटी है कि वो जिस पार्टी के ऊपर केस करना चाहता है उस पार्टी को नोटिस ऑफ डिसऑनर भेजे। तो मान लीजिए एक एंडोर्सर ने एंडोर्स करते समय क्या लिखा कि मेरे को नोटिस ऑफ डिसऑनर देने की आवश्यकता नहीं है, मतलब उसने लिख दिया नोटिस ऑफ डिसऑनर वेव्ड, तो इसको बोलेंगे फैकल्टेटिव। मतलब भविष्य में जब इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर होगा ना तो उस केस में होल्डर को उस एंडोर्सर को नोटिस देने की भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसने अपने, अपने अधिकार को खत्म कर लिया, वो डायरेक्ट उसके ऊपर कोर्ट में केस कर सकता है। और तीसरा है सेंस फ्रेज। सेंस फ्रेज में क्या होता है, वो जो एंडोर्सर है ना वो ये, वो ये चाहता है कि इस इंस्ट्रूमेंट पे कोई भी अगर इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हुआ तो उस इंस्ट्रूमेंट के ऊपर कुछ और खर्चे होते हैं, उन खर्चों के लिए मैं लायबल नहीं होऊंगा। मतलब क्या हुआ भाई, मान लीजिए एक NEGOTIABLE INSTRUMENT दस लाख रुपए का है, अब जब ये डिसऑनर होता है ना तो कोर्ट में जब आप केस करते हो तो कोर्ट में जाके आप पैसा कितना मांगते हो, आप बोलोगे दस लाख रुपए जो इंस्ट्रूमेंट का पैसा है वो भी आपको चाहिए, प्लस आपने कोई स्टैम्प वगैरह स्टैम्प फीस या लीगल फीस आपने पे किया है तो लीगल फीस भी आप वसूल करना चाहोगे क्योंकि आपका पैसा लग गया। आपने इसकी नोटिंग कराई है तो नोटिंग चार्जेस भी आपको पे करना पड़ता है, प्लस आपको इंटरेस्ट का भी नुकसान हुआ। तो ये सब मिला के मान लीजिए बारह लाख रुपए हो गया। तो आप उस पार्टी से जिसने पेमेंट नहीं किया उससे बारह लाख रुपए वसूल करते हो। अब अगर एंडोर्सर एंडोर्स करते समय सेंस फेज एंडोर्समेंट कर दिया ना, तो अगर होल्डर उस एंडोर्सर से पैसा वसूल करना चाहेगा तो केवल 10 लाख रुपए वसूल कर सकता है। ये जो 2 लाख रुपए का जो खर्चा है ना, वो आप उससे वसूल नहीं कर सकते। मतलब अगर एंडोर्सर एंडोर्स करते समय अगर उसने अब उसने ये बोल दिया कि मैं खर्चों के लिए लायबल नहीं हूंगा, मतलब मैं प्रिंसिपल अमाउंट के लिए मैं लायबल हूं पर एडिशनल खर्चे के लिए मैं लायबल नहीं हूंगा, तो उसको बोलते हैं सेंस फ्रेज एंडोर्समेंट। ओके, और इसका आखिरी कॉन्सेप्ट है नेगोशिएशन बैक। बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है नेगोशिएशन बैक, नाम से ही समझ आ रहा है। अगर कोई नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट नेगोशिएट होते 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 वापस से उस पार्टी के पास पहुंच गया जिसने पहले कभी एंडोर्स किया था, उसको बोलते हैं नेगोशिएशन बैक। इसका मतलब क्या हुआ, अगर कभी ऐसा कुछ हुआ कि प्रायर पार्टी सब्सिक्वेंट पार्टी बन गई तो उसको बोलते हैं नेगोशिएशन बैक। एग्जांपल देखो क्या हुआ, मान लीजिए पी है, पी ने ट्रांसफर किया ए को, ए ने बी को, बी ने एक्स को, एक्स ने वाई को और वाई ने फिर से ए को कर दिया। तो अब आप देखो ए, ए प्रायर पार्टी था, ए प्रायर पार्टी था और घूम फिर के उसी के पास आ गया, इसको बोलते हैं नेगोशिएशन बैक। अब नेगोशिएशन बैक में ये प्रायर पार्टी और ये सब्सिक्वेंट पार्टी, तो अब इसके केस में क्या होगा भाई, नॉर्मल रूल क्या होता है कि अगर भाई आप मैच्योरिटी डेट पर आप पैसा लेने किसके पास जाओगे, पी के पास। पी ने पेमेंट करने से अगर मना कर दिया तो लॉ क्या बोलता है, आप अपनी प्रायर पार्टी से वसूल कर सकते हो। तो अब जरा सोचना, मान लीजिए ए ने बोला मैं एक्स से पैसा वसूल करूंगा, तो ए एक्स से वसूल करेगा, लेकिन फिर एक्स को भी लॉ अधिकार क्या देता है, आप अपनी प्रायर पार्टी से वसूल कर लो। तो अब एक्स की प्रायर पार्टी कौन हो गया, बी है, ए है, पी है। अब जरा सोचो ए भी तो इसकी प्रायर पार्टी हो गया ना, तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर ए एक्स पर केस करेगा तो एक्स वापस ए पे केस कर सकता है, तो उसका तो कोई फायदा नहीं ना। तो अब ऐसा केस किसके भी बीच में होगा, देखो ए वाई पर केस करेगा तो वाई फिर से ए पर कर, कर सकता है, ए अगर एक्स पर करेगा तो एक्स ए पर कर सकता है, ए अगर बी पर करेगा तो बी ए पर कर, कर सकता है। तो कुल मिला के, कुल मिला के ये आपको एक सर्कल दिख रहा है ना, ए टू ए सर्कल बना दो, तो एक दूसरे के ऊपर कोर्ट में केस करने का क्या फायदा। तो यहां पे लॉ बना दिया, अगर नेगोशिएशन बैक होता है तो उस केस में जिनके जिनके बीच में सर्किटी ऑफ एक्शन है, सर्किटी ऑफ एक्शन का मतलब क्या हुआ, मैं आप पे केस करूंगा तो आप भी मेरे ऊपर केस कर सकते हो। ये जो जिनके जिनके बीच में सर्किटी ऑफ एक्शन है वो सारी की सारी पार्टी अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाएगी। मतलब इस एग्जांपल में ये जो ए है ना वो इन तीनों के ऊपर केस नहीं कर पाएगा, वो केवल किसके ऊपर केस कर पाएगा, पी के ऊपर, क्योंकि पी और ए के बीच में कोई सर्किटी ऑफ एक्शन नहीं है। ठीक है, ये पूरा कॉन्सेप्ट हो गया, ये मैंने एग्जांपल दे दिया, ये तीनों पार्टी डिस्चार्ज हो जाएगी, ए केवल किसके ऊपर केस कर पाएगा, पी के ऊपर। पर एक एक्सेप्शन है इसका, एक एक्सेप्शन है मतलब क्या हुआ, जहां पे ये जो, ये जो पार्टीज है ना ये अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज नहीं होगी, मतलब इनकी लायबिलिटी बनी रहेगी। और वो एग्जांपल है, अगर ए ने जब बी को एंडोर्स किया था उस समय उसने सेंस रिकॉर्ड्स एंडोर्समेंट कर दिया, और सेंस रिकॉर्ड्स एंडोर्समेंट कर दिया मतलब क्या हुआ, ए ने साफ साफ क्या बोल दिया था, मैं लायबल नहीं रहूंगा। उस केस में जरा सोचो क्या होगा, अब अगर इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया तो ए एक्स के ऊपर केस करेगा पर एक्स ए के ऊपर नहीं कर पाएगा, क्योंकि ए ने पहले ही सेंस कोर्स एंडोर्समेंट कर लिया था। तो यहां पर इस केस में भले नेगोशिएशन बैक का एग्जांपल है, लेकिन यहां पर ये जो पार्टीज है ना जिनके बीच में सर्किटी ऑफ एक्शन है वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज नहीं होगी। तो वही एग्जांपल लिखा है, नेगोशिएशन बैक में का एक्सेप्शन है सेंस कोर्स एंडोर्समेंट। तो अगर ए ने सेंस कोर्स एंडोर्समेंट किया था तो ऊपर का रूल एप्लीकेबल नहीं होगा, मतलब ए तीनों पार्टी पर कोर्ट में केस कर सकता है। तो इसके साथ ये, ये आपका चैप्टर ओवर। चलिए अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट। मतलब इंस्ट्रूमेंट कितने प्रकार के हो सकते हैं ये चैप्टर आपको बताएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले इंस्ट्रूमेंट दो प्रकार के हो सकते हैं, कौन कौन सा, एक बियरर और दूसरा ऑर्डर। ये कॉन्सेप्ट हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। बियरर मतलब क्या होता है, अगर चैप्टर वन में बात करिए, अगर कोई instrument, uh, which is express to be so payable, लिख दिया आपने ए और बियरर, मतलब वो बियरर है। और ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट जिसमें लास्ट एंडोर्समेंट ब्लैंक एंडोर्समेंट है, ब्लैंक का मतलब क्या होता है, जिसमें एंडोर्सी का नाम नहीं होता और एंडोर्सर साइन करता है तो क्या बन जाता है, बियरर। ब्लैंक एंडोर्समेंट जैसी कोई इंस्ट्रूमेंट है, जब तक कोई इंस्ट्रूमेंट ब्लैंक एंडोर्समेंट है तब तक वो क्या कहलाएगा, बियरर। और अगर कोई इंस्ट्रूमेंट बियरर बन जाता है तो it is transfer by delivery only. Second है ऑर्डर। ऑर्डर तीन तरीके से लिख सकते हैं, express to be so payable, payable to a particular person and payable to the order of particular person, ये भी पहले हो चुका है। इसके बाद अगला पॉइंट है इनलैंड और फॉरेन इंस्ट्रूमेंट, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है देखो आप। इनलैंड इंस्ट्रूमेंट सेक्शन नंबर 11, ये इनलैंड इंस्ट्रूमेंट का मतलब क्या होता है, ऐसा कोई भी negotiable instrument which is drawn और मेड इन इंडिया, मतलब इसको इंडिया में लिखा गया हो, पहली कंडीशन। और इसके बाद लिखा है प्लस, और प्लस के बाद देखिए नीचे में दो कंडीशन आपको दिख रहा है, ये पहला और ये दूसरा, लेकिन इन दोनों के बीच में वर्ड क्या लिखा है, और। तो मतलब ये बेसिक कंडीशन तो सेटिस्फाइड करना कंपलसरी है, कोई भी negotiable instrument which is drawn और मेड इन इंडिया ये होना चाहिए। प्लस अब ये दो में कोई भी एक कंडीशन पूरी हो जाएगी तो उसको हम क्या बोलेंगे, फॉर इनलैंड इंस्ट्रूमेंट। क्या लिखा है, पेबल इंडिया, इसका मतलब पेमेंट इंडिया में होना चाहिए, पेमेंट इंडिया में होना चाहिए। और दूसरा लिखा है drawn upon a person resident in India, किसी भारतीय पर लिखा गया हो। इसका मतलब क्या हुआ भाई, मान लो मैंने, मैंने यूएसए के सिटीजन के ऊपर, अ, एक, अ, इंस्ट्रूमेंट लिखा, बिल ऑफ एक्सचेंज लिखा, तो मैं इंडिया में लिख रहा हूं, पेमेंट ऑर्डर किसको दे रहा हूं, किसी बाहर वाले को। ये ड्रॉन अपॉन पीआरआई का मतलब क्या हुआ, जो ड्रॉई है जिसको हम ऑर्डर दे रहे हैं वो कौन है, इंडियन होना चाहिए। लेकिन मैं ऑर्डर तो किसी बाहर वाले को दे रहा हूं, लेकिन उसको क्या बोल रहा हूं कि पेमेंट तो इंडिया में करना। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये पहली कंडीशन पूरी हो गई और ये दूसरी पूरी हो गई, तो ये इनलैंड इंस्ट्रूमेंट होगा। लेकिन मान लो एग्जाम्पल चेंज करते हैं, मान लीजिए मैं, मैं अगर ऑर्डर देता हूं आपको, मैं भी इंडियन आप भी इंडियन, मैंने आपको ऑर्डर दिया कि पेमेंट मेरे को यूएसए में करो, तो ये भी इनलैंड होगा। क्यों? क्योंकि लिखा गया इंडिया में, ठीक है, पेमेंट इंडिया के बाहर है लेकिन लिखा मैंने इंडियन के ऊपर है, तो इसलिए दोनों में कोई भी कंडीशन पूरी होगी ना तो उसको इनलैंड बोलेंगे। हाँ, लेकिन अगर मान लो ये दोनों में कोई भी ना तो ये कंडीशन पूरी हो पाई ना ये, तो उस केस में ये इनलैंड नहीं कहलाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फॉरेन, फॉरेन का मतलब क्या हुआ, which is not an inland instrument. ठीक है सर, एग्जाम्पल देख लो, और भाई सीधी बात है, कोई भी instrument which is drawn outside India, India के बाहर अगर आप लिखोगे ना, क्योंकि बेसिक कंडीशन क्या है इंडिया में लिखना चाहिए, अगर वही पूरी नहीं हो पाई तो उस केस में इसको हमेशा क्या बोलेंगे, फॉरेन। आगे पढ़ो ही मत। इसमें भी क्या लिखा है, ड्रॉन आउटसाइड इंडिया, पढ़ो ही मत, सीधा सीधा वो क्या हो गया, फॉरेन। इसके बाद इंडिया में लिखा गया मतलब इनलैंड हो सकता है, पेबल आउटसाइड इंडिया, एक कंडीशन पूरी नहीं हुई पर दूसरी वाली होनी चाहिए कम से कम, ड्रॉन अपॉन पीआरओआई दूसरी भी नहीं हो पाई, तो इस केस में इसको क्या बोलेंगे, फॉरेन। इसके बाद नेक्स्ट दो, ये इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए, एक है एम्बिगुअस और दूसरा है इनकोर्ट। एम्बिगुअस वर्ड का मतलब है अनसर्टेन। एम्बिगुअस वर्ड का मतलब क्या होता है, अनसर्टेन। किस बात को लेकर अनसर्टेनिटी, कि उसको बिल ऑफ एक्सचेंज माना जाए कि प्रॉमिस नोट। मतलब कई बार क्या होता है, एक, एक लिखा गया, एक लिखा गया बिल ऑफ एक्सचेंज है, लेकिन वो लिखा ऐसा गया कि उसको प्रॉमिस नोट भी मान सकते हैं। तो उस केस में लॉ ने क्या बोला, होल्डर को पावर दे दिया, मतलब जिसके पास इंस्ट्रूमेंट है वो चाहे तो उसको बिल ऑफ एक्सचेंज माने या उसको प्रॉमिस नोट माने। तीन एग्जाम्पल इसके हो सकते हैं। पहला, अगर कोई बिल है वो किसी फिक्टिशियस पर्सन पर लिखा गया है, काल्पनिक व्यक्ति के ऊपर आपने बिल लिखा, मतलब जो ड्रॉई है वो कौन है, एक फिक्टिशियस पर्सन, मतलब वो एक्चुअल में है ही नहीं। तो आप सोचो ना, बिल ऑफ एक्सचेंज में तीन पार्टी होती है, ड्रॉवर, ड्रॉई और पेई। यहाँ पे जो ड्रॉई है वो है ही नहीं, तो दो ही पार्टी तो बन गई। प्रॉमिस नोट में भी तो दो पार्टी होती है, इसलिए क्या होगा, जो लिख रहा है ना ये माना जाता है कि वो प्रॉमिस नोट का मेकर है और उसको लायबल बना देंगे। सेकंड पॉइंट है ड्रॉन ऑन इनकम्पिटेंट पर्सन, मतलब जो ड्रॉई है जिस पे आप बिल लिख रहे हो वो एक माइनर है, एक अनसाउंड माइंड का है, वो डिस्क्वालीफाइड बाय लॉ है, तो उसको, अ, एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट मानेंगे। और तीसरा, drawer and drawee are the same person, मतलब सेम पर्सन मतलब क्या होता है, they are legally the same person. For example principal agent, अगर एक प्रिंसिपल ने अपने एजेंट के ऊपर बिल ड्रॉ किया, ठीक है, कि पेमेंट इसको करना, तो ये भी एक एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट कहलाएगा। तो ये एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट अगर है ना, तो इसका मतलब क्या हुआ, जो होल्डर है मतलब जिसको पैसा मिलने वाला है वो इस बिल ऑफ एक्सचेंज को प्रॉमिस नोट मान सकता है, और प्रॉमिस नोट मानेगा ना अगर, तो उस केस में क्या होगा, जो बिल ऑफ एक्सचेंज का जो ड्रॉवर है जिसने लिखा, वो हालाँकि प्राइमरी लायबल पार्टी नहीं होता, वो सेकेंडरी लायबल पार्टी होता है, लेकिन वो क्या मानेगा कि मैं इसको प्रॉमिस नोट मानता हूं, तो प्रॉमिस नोट अगर मानेगा तो ड्रॉवर को का नाम बदल कर क्या हो जाएगा, मेकर, मतलब आप डायरेक्ट मेकर के ऊपर मतलब ड्रॉवर के ऊपर कोर्ट में केस करके सीधा वसूल कर सकते हो। आखिरी पॉइंट है in court instrument. In court section 20, यहां 17 और इधर है 20। इनकोर्ट का मतलब है इनकम्प्लीट। इनकम्प्लीट का मतलब क्या हुआ, एक TNEGOTIABLE INSTRUMENT में या तो आपने कुछ नहीं लिखा, केवल साइन मार के दे दिया, वो इनकोर्ट है, या आपने सब चीजें लिख दिया, मतलब डेट डाला, आपने स्टैम्प लगाया, नाम लिखा, बस अमाउंट को आपने नहीं लिखा, तो ऐसे इंस्ट्रूमेंट को बोलते हैं इनकोर्ट। तो अगर इनकोर्ट इंस्ट्रूमेंट है तो जो इमीडिएट पार्टी है, जैसे मान लीजिए मैंने एक इंस्ट्रूमेंट लिखकर आपको दे दिया, ठीक है, और अमाउंट उस समय फाइनल नहीं हो पाई हमारी, तो मैंने बस साइन मार के आपको दे दिया, ठीक है। अब बाद में मान लीजिए दो दिन के बाद अमाउंट दस लाख फाइनल हुआ, तो आपको लिखना था दस लाख, लेकिन आपने क्या लिख दिया, ज्यादा लिख दिया बारह लाख, क्योंकि आपके पास इंस्ट्रूमेंट आ गया था। तो उस केस में जो इमीडिएट पार्टी है, इमीडिएट पार्टी मतलब हम दोनों, क्योंकि मैंने आपको इंस्ट्रूमेंट दिया तो हम दोनों इमीडिएट पार्टी हैं, तो जो इमीडिएट पार्टी है वो ज्यादा पैसा वसूल नहीं कर पाएँगे। तो भले आप बारह लाख रुपए लिख लो, लेकिन आप मेरे से दस लाख रुपए ही वसूल कर पाओगे, क्योंकि मेरे को भी मालूम है दस लाख रुपए देना है, आपको भी मालूम है दस लाख रुपए लेना, तो आप ज्यादा ज्यादा रुपए लिखकर आप पैसा वसूल नहीं कर पाओगे एक्स्ट्रा। सेकंड नंबर, लेकिन अगर आपने बारह लाख रुपए ले फिलअप करके आपने इसको आगे ट्रांसफर कर दिया, आपने किसको ट्रांसफर कर दिया, आपने ऐसे व्यक्ति को ट्रांसफर किया जो होल्डर इन ड्यू कोर्स है। होल्डर इन ड्यू कोर्स से मतलब क्या हुआ, उसको कुछ नहीं पता कि दस का आपने बारह लिखा, तो उस केस में जो एचआईडीसी है वो ज्यादा अमाउंट वसूल कर सकता है। मतलब वो मेरे से कितना वसूल कर सकता है, बारह लाख रुपए। आपने गड़बड़ किया लेकिन मेरे से, मेरे को बारह लाख रुपए देना पड़ेगा, क्योंकि वो सामने वाला आदमी कौन है, एचआईडीसी। लेकिन एक कंडीशन है कि एचआईडीसी भी ज्यादा से ज्यादा इस टाइम की जो अमाउंट है ना उतना ही वसूल कर पाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, ये जो NEGOTIABLE INSTRUMENT है ना, इसमें मान लीजिए स्टैम्प सौ रुपए का लगा है और ये जो सौ रुपए का अमाउंट है ना ये ग्यारह लाख रुपए तक की वैल्यू को कवर करता है। तो मैंने अगर, अगर आपने बारह लाख रुपए लिख दिया होगा ना, तो जो एचआईडीसी है, भले वो एचआईडीसी है, लेकिन वो मेरे से कितना वसूल कर पाएगा, ग्यारह लाख। मतलब एक बात पक्की हो गई कि एचआईडीसी भी मैक्सिमम कितना वसूल कर पाएगा, जितना अमाउंट इस टाइम में कवर है, उससे ज्यादा का पैसा एचआईडीसी भी वसूल नहीं कर पाएगा। तो इसके साथ ये जो इंस्ट्रूमेंट के टाइप्स हैं वो ओवर। चलिए नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर बात करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक का नाम है डिस्चार्ज ऑफ इंस्ट्रूमेंट। यहां पे बेसिकली दो बातें अपने को डिस्कस करना है, एक होता है डिस्चार्ज ऑफ NEGOTIABLE INSTRUMENT और एक होता है discharge of party. Discharge of NEGOTIABLE INSTRUMENT का मतलब क्या होगा, अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT की जितनी भी पार्टीज है उन सारी पार्टीज के राइट्स एंड ऑब्लिगेशन खत्म हो जाते हैं, तो उसको बोलते हैं कि इंस्ट्रूमेंट पूरा का पूरा डिस्चार्ज हो गया। और अगर इंस्ट्रूमेंट डिस्चार्ज हो गया तो उस केस में आ, मतलब अगर primary liable party, primary liable party का मतलब क्या होता है, मैच्योरिटी डेट में सबसे पहले जिस पार्टी के पास जाके पैसा लिया जाता है उसको बोलते हैं प्राइमरी लायबल पार्टी। अगर प्राइमरी लायबल पार्टी अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो गई तो पूरा का पूरा इंस्ट्रूमेंट डिस्चार्ज हो जाता है। और डिस्चार्ज ऑफ पार्टी का मतलब क्या हुआ, अगर ऐसा कभी कुछ हुआ जिसमें एक पर्टिकुलर पार्टी के राइट्स और ऑब्लिगेशन तो खत्म हो गए, डिस्चार्ज हो गए वो, मतलब एक पार्टी या एक से ज्यादा पार्टी डिस्चार्ज हो गई, लेकिन कुछ अभी भी ऐसी पार्टी जो अभी भी लायबल है, तो उसको हम बोलते हैं डिस्चार्ज ऑफ पार्टी। अगला पॉइंट, अब डिस्चार्ज के तरीके क्या है, कौन कौन से तरीके से इंस्ट्रूमेंट या पार्टी डिस्चार्ज हो सकता है। सबसे पहला पॉइंट है बेटा पेमेंट इन ड्यू कोर्स, मतलब अगर मैच्योरिटी डेट को या उसके बाद में जो प्राइमरी लायबल पार्टी है जिसको पेमेंट करना होता है उसने पे, पेमेंट इन ड्यू कोर्स कर दिया, प्रॉपर तरीके से पेमेंट कर दिया, तो पूरा का पूरा NEGOTIABLE INSTRUMENT डिस्चार्ज हो जाएगा। अगला पॉइंट है कैंसलेशन।
कैंसलेशन का मतलब क्या हुआ, ये एग्जांपल देखिए प्रॉमिस नोट का। ए ने बी को प्रॉमिस नोट दिया, बी ने सी को, सी ने डी को, डी ने ई को, और इंस्ट्रूमेंट का होल्डर है ई। मान लीजिए ई ने क्या किया, यहां पर सी के नाम को कैंसिल कर दिया, तो इसका मतलब <clears throat> और कैंसिल क्यों किया, ताकि वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाए। तो यहां पे लॉ बोलता है कि जिसका नाम कैंसिल किया गया वो पार्टी भी डिस्चार्ज हो जाएगी और उसके बाद वाली पार्टी भी डिस्चार्ज हो जाएगी। मतलब इस एग्जांपल में सी और डी दोनों अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाएंगे। यही लिखा है यहाँ पे, अगर होल्डर इंटेंशनली किसी पार्टी का नाम कैंसिल कर देता है ताकि वो डिस्चार्ज हो जाए, तो वो जो पार्टी जिसका नाम कैंसिल किया गया और उसके बाद वाली party, subsequent party will be discharge. और इसका मतलब क्या हुआ, अगर प्राइमरी लायबल पार्टी का नाम ही कैंसिल कर दिया जाए, मतलब अगर होल्डर ने इसी का नाम कैंसिल कर दिया ए का नाम, तो उस केस में पूरा का पूरा instrument will be discharge. Okay, चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे आते हैं। इसके बाद अगला पॉइंट है बेटा रिलीज। रिलीज का मतलब क्या होता है, जिसमें किसी का नाम नहीं काटा जाता बल्कि होल्डर ने किसी, किसी अलग से डॉक्यूमेंट के द्वारा उसको रिलीज कर दिया। मान लीजिए होल्डर ने, हमारा जो एग्जांपल है इसमें ई ने क्या किया, ई ने सी के नाम से एक लेटर दे दिया और लेटर में क्या लिखा कि मैं भैया तुमको डिस्चार्ज करता हूं, एक अलग से लेटर दिया, तो उस केस में सी भी डिस्चार्ज हो जाएगा और डी भी डिस्चार्ज होगा। मतलब कैंसिलेशन और रिलीज का जो इफेक्ट है वो बिल्कुल सेम होगा। तो जिसके नाम से आपने लेटर दिया वो पार्टी और उसके बाद वाली party, subsequent party will be discharge. अगला पॉइंट है more than 48 hours for acceptance. इसका मतलब क्या हुआ, जो बिल ऑफ एक्सचेंज होता है उसमें ड्रॉई को बिल को एक्सेप्ट करने के लिए 48 घंटे का समय लेने का अधिकार है, लेकिन मान लीजिए ड्रॉई ने बिल को एक्सेप्ट करने के लिए 48 घंटे से ज्यादा का समय मांग लिया और होल्डर ने उसको वो समय दे दिया, होल्डर ने उसको, ड्रॉई ने बोला मेरे को 50 घंटे का समय दो, और जो होल्डर है उसने ड्रॉई को 50 घंटे का समय दे दिया, तो उस केस में क्या होगा कि जो भी प्रायर पार्टी है ना, और प्रायर पार्टी कौन होती है, ड्रॉवर और एंडोर्सर, इनको मिला के बोलते हैं प्रायर पार्टी। तो जो प्रायर पार्टी होगी ना वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाएगी। लेकिन एक केस है जहां पे प्रायर पार्टी अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज नहीं होगी, और वो केस है अगर प्रायर पार्टी की कंसेंट ले ली जाए तो उस केस में प्रायर पार्टी की लायबिलिटी कंटिन्यू रहेगी। अगला पॉइंट है मटेरियल अल्ट्रेशन। अगर, अगर बिल पर किसी भी तरीके का इंपॉर्टेंट अल्ट्रेशन किया जिससे पार्टीज के राइट्स एंड ऑब्लिगेशन में इफेक्ट आ जाता है, तो उस केस में, उस केस में जिस समय मटेरियल अल्ट्रेशन किया गया उस समय जो जो पार्टीज थी वो सब अपने, अपने ऑब्लिगेशन से डिस्चार्ज हो जाएंगे जिनकी कंसेंट नहीं ली गई है। जैसे मान लीजिए एक इंस्ट्रूमेंट में लिखा था कि पेबल होगा 3 महीने के बाद, लेकिन एक पार्टी ने उसको 4 महीने के बाद पेबल कर दिया, तो जिस समय ये 4 महीने किया गया, 3 महीने को काट के 4 महीने, तो उस समय जो जो पार्टीज थी जिनकी कंसेंट नहीं ली गई है वो सब के सब पार्टी अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाएंगे। देखिए सर ये एक रिवीजन है, तो मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आपको प्रोविजन कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होगी, तो इसलिए मैं फटाफट बढ़-, बढ़ते जा रहा हूं आगे। अगला पॉइंट है क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस। क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस का मतलब होता है अगर ड्रॉई ने बिल को एक्सेप्ट करते समय कुछ कंडीशन लगा दिया, उसको बोलते हैं क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस।
ओके, तो अगर, अगर क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस लगाई जाती है तो उस केस में, अ, जितनी भी प्रायर पार्टी है जिनकी कंसेंट नहीं ली गई है वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाएगी। ठीक है, इसके बाद ये एग्जांपल है सर, अगर क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस का मतलब क्या हुआ, बिल पे ड्रॉ ने बोला था कि 3 महीने के बाद पेमेंट करो, लेकिन जो ड्रॉ है ना उसने एक्सेप्ट करते समय क्या बोलता है कि मैं 4 महीने के बाद पे करूँगा, तो होल्डर ने अगर उसको एक्सेप्ट कर लिया तो जितनी प्रायर पार्टी है जिनकी कंसेंट नहीं ली गई है वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाएँगे। अगला पॉइंट है एक्सेप्टर बिकम्स होल्डर, इसको बोलते हैं नेगोशिएशन बैक। इसका मतलब क्या हुआ, मान लीजिए आपने मेरे ऊपर एक बिल ड्रॉ किया, मैंने उसको एक्सेप्ट किया था, मतलब मेरे को पेमेंट करना है मैच्योरिटी पर, मैंने एक्सेप्ट करके आपको दे दिया, आपने किसी और को दिया, उसने किसी और को दे दिया और उसने मुझे दे दिया, तो मैं ही एक्सेप्टर हूं, मैं ही होल्डर बन गया, तो उस केस में पूरा का पूरा TNEGOTIABLE INSTRUMENT discharge हो जाएगा, क्योंकि पैसा लेना भी मुझे, पैसा देना भी मुझे। अगला पॉइंट है टाइम बार्ड। टाइम बार्ड का मतलब ये होता है कि अगर, अगर लॉ ऑफ लिमिटेशन एक्ट में जो भी टाइम दिया गया है वो टाइम खत्म हो गया और आपने पार्टी के ऊपर केस नहीं किया तो पूरा का पूरा इंस्ट्रूमेंट डिस्चार्ज हो जाता है। जैसे नॉर्मली 3 साल का टाइम रहता है, अगर ड्यू डेट, अ, निकल गई है तो आपको किसी पार्टी से पैसा वसूल करना है तो 3 साल में पैसा वसूल कर लो, 3 साल खत्म हो गया अगर आपने केस नहीं किया तो उस केस में पार्टी पूरा का पूरा इंस्ट्रूमेंट डिस्चार्ज हो जाता है। अगला पॉइंट है अगर कोई पार्टी ही इंसॉल्वेंट हो जाए तो इंसॉल्वेंट आदमी पूरा पेमेंट तो करता नहीं, मान लो 60% दे दिया तो 40% जो नहीं दे पाए ना वो उससे वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाता है, क्योंकि इंसॉल्वेंट आदमी के पास पैसा होता नहीं है तो बचे हुए अमाउंट को पे करने के लिए वो लायबल नहीं है। ये एग्जाम के लिए नेचुरली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लिखा है कि अगर कॉन्सेप्ट है कि, अ, जहाँ पे कभी-कभी बैंकर इंसॉल्वेंट हो जाता है उसको लेकर कॉन्सेप्ट है, अगर ड्रॉवर ने कोई होल्डर को चेक दिया और जब होल्ड, जब ड्रॉवर ने होल्डर को चेक दिया था ना उस समय, उस समय उसके बैंक में सफिशिएंट बैलेंस था, उस समय उसके बैंक में सफिशिएंट बैलेंस था, लेकिन जो होल्डर है उससे गलती हो गई और वो गलती क्या हो गई कि उसने रीजनेबल टाइम के अंदर चेक को जमा नहीं किया, और reasonable time fact and circumstances पे डिपेंड करेगा। एक बात ध्यान रखना, 3 महीना जो होता है ना वो रीजनेबल टाइम नहीं है, वो एक वैलिडिटी पीरियड है। रीजनेबल टाइम 2-4 दिन का हो सकता है। तो अगर होल्डर ने चेक को रीजनेबल टाइम के अंदर जमा नहीं किया, in the mean time bank insolvent हो गया, मतलब मान लो 3 दिन का रीजनेबल टाइम है और आप हफ्ते भर तक इंस्ट्रूमेंट को अपने पास रख लिए, तो, अ, जैसी वो रीजनेबल टाइम खत्म होगा उसके बाद मान लीजिए बैंक ने, बैंक इंसॉल्वेंट हो गया, तो जब बैंक इंसॉल्वेंट होगा तो ड्रॉवर का पैसा डूब जाएगा। तो अब क्या होगा लॉ में, यहाँ पे जितना पैसा ड्रॉवर का डूबा उससे वो पार्टी जो ड्रॉवर है वो डिस्चार्ज हो जाएगा। अगर मैं इसका एक एग्जांपल लेता हूं, भाई मान लो एक्स ने वाई को एक चेक दिया, ये चेक जो है ना वो 10 लाख रुपए का था, इसका यहाँ पे मान लीजिए <clears throat> एक बैंक है जिसका नाम है ए बैंक लिमिटेड, तो मान लीजिए ए बैंक में इसका अकाउंट है, ठीक है। अब ये जो, ये जो होल्डर है जिसके पास चेक है वो बैंक को प्रेजेंट नहीं किया, रीजनेबल टाइम खत्म हो गया, और रीजनेबल टाइम जब खत्म हुआ इसके बाद अब ये जो बैंक है ना ये बैंक इंसॉल्वेंट हो गया। तो जब अब वाई इस चेक को लेकर बैंक में गया तो बैंक ने बोला 10 लाख के बदले हम 60% ही देंगे आपको, हमारे पास पैसे ही नहीं है। तो बैंक ने वाई को कितना दे दिया, 6 लाख रुपए। सवाल है कि बाकी जो 4 लाख रुपए बचा क्या वो वाई एक्स से वसूल कर सकता है? आंसर है इसका नो। नेक्स्ट पॉइंट है Payment alteration not being apparent, मतलब अगर आपने पेमेंट कर दिया, एक पार्टी ने NEGOTIABLE INSTRUMENT में अल्ट्रेशन किया था, लेकिन वो अल्ट्रेशन जो है ना एपरेंट नहीं है, पता नहीं चल पा रहा कि अल्ट्रेशन है, तो उस केस में जो पार्टी ने पेमेंट कर दिया, भले उसने ज्यादा पेमेंट किया होगा, लेकिन वो पार्टी अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाएगी। तो एग्जाम्पल है, जैसे चेक पे लिखा है आठ रुपए, मैंने आपको एक चेक दिया, उसमें कितना लिखा मैंने, आठ रुपए लिखा, ठीक है। अभी आपने दिमाग लगा के क्या किया, आठ के बाद, अच्छा आपने हिंदी में भी इंग्लिश में भी लिखा, आपने एट लिखना पड़ता है ना, वर्ड्स फिगर दोनों में लिखना होता है। अब आपने मुझे आठ का चेक दिया था, लेकिन मैंने कलाकारी करके क्या किया, एट के बाद में जीरो लगा दिया और यहाँ पे टी के बाद में वाई लगा दिया, तो एट का एटी हो गया। तो और मैंने अपने बैंक को दिया, मेरे बैंक आपके बैंक में गए, आपने बैंक ने मेरे बैंक को अस्सी रुपए दे दिया, मेरे पास अस्सी रुपए आ गया। तो कुल मिला के सवाल है कि क्या आपके बैंक ने ज्यादा पेमेंट कर दिया तो आपका बैंक लायबल होगा क्या? आंसर है नो, आपका बैंक अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाएगा, क्योंकि उसमें अल्ट्रेशन किया गया है, लेकिन वो जो अल्ट्रेशन है ना वो क्लियर नहीं है, पता नहीं चल पा रहा, तो बैंक की क्या गलती। नेक्स्ट पॉइंट है मटेरियल अल्ट्रेशन। देखिए यहां पे जो लॉ में लिखा था ना कि मटेरियल अल्ट्रेशन अगर होता है तो उस केस में इंस्ट्रूमेंट या पार्टी डिस्चार्ज होती है। अब ये मटेरियल अल्ट्रेशन का मतलब क्या है, इसके ऊपर बात करते हैं। देखिए मटेरियल अल्ट्रेशन का मतलब क्या, मटेरियल अल्ट्रेशन जो वर्ड है ना, इसमें क्या लिखा है, मटेरियल अल्ट्रेशन जिस समय किया गया उस समय जो जो पार्टियां थी और जिनकी कंसेंट नहीं ली गई है वो सारी पार्टियां अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाती है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट लिखा गया है। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सबसे पहले तो जो अल्ट्रेशन है वो जानबूझकर किया जाना चाहिए, अल्ट्रेशन मटेरियल होना चाहिए, कोई छोटा मोटा अनइंपॉर्टेंट अल्ट्रेशन है तो उसको अल्ट्रेशन नहीं मानेंगे। इसका मीनिंग क्या लिखा देखो आप, any change that materially affect the rights and obligation of party, मतलब ऐसा कोई चेंज अगर आप करते हैं जिससे पार्टीज के राइट्स एंड ऑब्लिगेशन में फर्क आता है तो उसको मटेरियल अल्ट्रेशन बोलेंगे। ये एग्जांपल लिखा है, डेट में चेंज करना, अमाउंट में चेंज करना, टाइम में चेंज करना, प्लेस में चेंज करना, इंटरेस्ट रेट में चेंज करना, इनमें से कुछ भी आप चेंज करते हो तो उसको मटेरियल अल्ट्रेशन माना जाएगा। और अगर आप मटेरियल अल्ट्रेशन करोगे तो उसका इफेक्ट क्या होगा? पहले इफेक्ट कि जिस समय मटेरियल अल्ट्रेशन किया गया उस समय जो पार्टी थी जिनकी, जिन्होंने अपनी कंसेंट नहीं दिया था वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाएगी। लेकिन ऐसी पार्टी जिनकी कंसेंट लेकर मटेरियल अल्ट्रेशन किया गया है वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज नहीं होगी। और मटेरियल अल्ट्रेशन करने के बाद जो जो पार्टी बनी है वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज नहीं होंगे, they will continue to be liable. लेकिन अब कुछ मटेरियल अल्ट्रेशन ऐसे हैं जिसको वैलिड माना गया है, मतलब ये अलाउड है। पहला पॉइंट है NEGOTIABLE INSTRUMENT इशू करने के पहले जो भी अल्ट्रेशन होते हैं वो सब वैलिड होते हैं। भाई मैं आपको NEGOTIABLE INSTRUMENT लिख रहा हूं, उसमें मैंने डेट डाला था दस जनवरी, बाद में मैंने काट के कर दिया बीस जनवरी और साइन कर दिया, उसके बाद आपको दिया, तो इशू करने के पहले के जो भी अल्ट्रेशन होंगे वो बिल्कुल वैलिड होंगे। सेकंड नंबर, कई बार क्या होता है कोई जाने अनजाने में कोई गलती छूट जाती है। जैसे एग्जांपल है, देखो एक NEGOTIABLE INSTRUMENT में लिखा गया थर्टीन, पर स्पेलिंग लिखते समय T H T W N हो गया। अब एक पार्टी के पास पहुंचा, उसने सही स्पेलिंग कर दिया, उसको अंग्रेजी गलत बर्दाश्त नहीं होती, तो उस केस में ये जो है ना ये एक मिस्टेक को करेक्ट करने के लिए किया गया है, तो भले ही अल्ट्रेशन है लेकिन ये वैलिड माना होगा। और अगला पॉइंट है पार्टीज की कंसेंट लेकर, भाई सारी पार्टीज तैयार हो जाती है कि ये अल्ट्रेशन हो जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो उस केस में अल्ट्रेशन बिल्कुल वैलिड होगा। अगला पॉइंट है टू मीट कॉमन इंटेंशन, मतलब अगर कोई कॉमन इंटेंशन है, मतलब सब पार्टियों का एक कॉमन इंटेंशन है, उसको ध्यान में रखते हुए अगर कोई अल्ट्रेशन किया जाता है तो बिल्कुल वैलिड है। अगला पॉइंट है अगर कोई चेक है, ये पॉइंट एप्लीकेबल होगा चेक में। चेक का फॉर्मेट ही क्या होता है, चेक में लिखा रहता है पे टू, फिर लिखा रहता है ब्लैंक और फिर लिखा रहता है बेयरर, ठीक है, ये, ये लिखा रहता है। तो अब आपने किसी का नाम लिख दिया तो पे टू ए और बियरर लिख दिया, मतलब क्या हुआ, ये तो बियरर चेक है। लेकिन मान लो एक पार्टी उसको ऑर्डर चेक बनाना चाहती है तो उसको क्या करेगा, वो ये बियरर शब्द को काटेगा ताकि ऑर्डर बन जाए, तो ये अलाउड है, ये मटेरियल अल्ट्रेशन अलाउड है। यही लिखा देखो आप, चेक में अगर बियरर से ऑर्डर बनाने के लिए आपने बियरर शब्द को डिलीट कर दिया तो ये वैलिड माना जाएगा। अगला पॉइंट है material alteration which is permitted by law, जो लॉ के द्वारा परमिटेड है। तीन एग्जांपल है। पहला है इनकोट, इनकोट इंस्ट्रूमेंट में अमाउंट फिल करना। इनकोट का मतलब होता है इनकम्प्लीट, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसमें अमाउंट नहीं फिलअप किया हुआ है, तो अब बाद वाली जो पार्टी है वो अमाउंट फिलअप करती है। वैसे तो बड़ा इंपॉर्टेंट अल्ट्रेशन है कि अमाउंट नहीं लिखा था आपने लिख दिया, लेकिन ये लॉ के द्वारा परमिटेड है। अगला पॉइंट है ब्लैंक एंडोर्समेंट को फुल एंडोर्समेंट में कन्वर्ट करना। भाई जैसे ए ने बी को जब ट्रांसफर किया था तो लिखा था पे टू ब्लैंक और ए ने अपना साइन कर दिया, ब्लैंक एंडोर्समेंट है। अभी घूमते घूमते डी के पास पहुँच गया, डी ने अपना नाम ऐड कर दिया, तो वो तो कुछ चीज ऐड करे ना, तो है तो मटेरियल अल्ट्रेशन, लेकिन ये वैलिड होगा। और अगला पॉइंट है चेक इशू करने के बाद अगर उसमें क्रॉसिंग करते हैं, मतलब क्या हुआ, अनक्रॉस चेक को क्रॉस बनाना, जनरल को स्पेशल बनाना, या not negotiable या अकाउंट पे वर्ड ऐड करना, तो ये सब आप कुछ भी करते हो तो इसको भी माना जाएगा मटेरियल, सॉरी ये, ये है मटेरियल अल्ट्रेशन, लेकिन इट इज परमिटेड। ओके, आइए नेक्स्ट चैप्टर की ओर, जिसका नाम है holder and holder in due course. सबसे पहले होल्डर वर्ड को डिफाइन किया गया सेक्शन नंबर 8 में और एचआईडीसी वर्ड को डिफाइन किया गया सेक्शन नंबर 9 में। आइए सबसे पहले होल्डर के ऊपर बात करते हैं। होल्डर का मतलब वो पर्सन जो दो कंडीशन सेटिस्फाइड करता है, मतलब दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड करता है उसी को होल्डर बोलेंगे। सबसे पहले जो TRANSFER INSTRUMENT को अपने खुद के नाम से परचेस कर सकता है। अब यहाँ पे सोचिए अगर मेरा कोई TRANSFER INSTRUMENT गुम गया और आपको मिल गया तो आप फाइंडर हो, आपके पास इंस्ट्रूमेंट है लेकिन आपका नाम नहीं है, तो आप, आप जो फाइंडर होता है वो TRANSFER INSTRUMENT का होल्डर नहीं कहलाएगा। मैंने अपना TRANSFER INSTRUMENT बैंक के पास रखा है लॉकर में, तो बैंक के पास है लेकिन बैंक का नाम नहीं है, तो मैं वो बैंक होल्डर नहीं कहलाएगा। अगला पॉइंट है who can receive the amount in his own right, जो अपने खुद के अधिकार से पैसों को वसूल कर सकता है। जैसे मैंने अगर पैसे वसूल करने के लिए अपना इंस्ट्रूमेंट एजेंट को दिया तो एजेंट होल्डर नहीं कहलाएगा, होल्डर मैं ही कहलाऊँगा, क्योंकि एजेंट को अपने खुद के राइट से पैसा रिकवर करने का राइट नहीं है, वो तो मेरे लिए पैसा वसूल करने जा रहा है। तो ये वही लिखा है सर। आगे बढ़िए, होल्डर जो है ना, लॉस इंस्ट्रूमेंट का जो होल्डर है जिसको हम बोलते हैं फाइंडर, वो कभी भी होल्डर नहीं कहलाएगा। आगे एचआईडीसी सेक्शन नंबर 9, एचआईडीसी का मतलब क्या हुआ सर? एचआईडीसी का मतलब अगर, अगर सबसे पहले तो आपको होल्डर बनना पड़ेगा और आप सीएमडी, सीएमडी वर्ड को याद कर लो, अगर कोई होल्डर सीएमडी तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड करता है सीएमडी, तो उस केस में उस होल्डर को बोलेंगे एचआईडीसी। सी का मतलब क्या हुआ?
उसको कंसेशन के बदले में NEGOTIABLE INSTRUMENT मिला हो। और NEGOTIABLE INSTRUMENT मिलता कैसे, वो होल्डर कोई बनता कैसे? अगर कोई बियरर है तो केवल आपके पोजीशन में तो ही आप होल्डर बन जाओगे, और अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT ऑर्डर है तो किसी ने आपके नाम से एंडोर्स किया हो, मतलब आपको क्या बनाया हो, एंडोसी, तो कंसेशन के बदले में आपको प्रॉपर तरीके से होल्डर बनाया गया हो। सेकंड, मैच्योरिटी के पहले आप होल्डर बने हो। और तीसरा, आपने गुड फेथ में लिया। डी का मतलब क्या है यहाँ पे, डिफेक्ट, मतलब आपको डिफेक्ट का नॉलेज नहीं था, मतलब जिसने आपको ट्रांसफर किया उसका टाइटल भले डिफेक्टिव था पर आपको नॉलेज नहीं था, तो आप एचआईडीसी बन सकते हो। अगला पॉइंट है holder for value. Holder for value का मतलब है अगर NEGOTIABLE INSTRUMENT का कोई होल्डर है, ऐसा कोई होल्डर जिसमें उस इंस्ट्रूमेंट में पहले कभी वैल्यू दी जा चुकी है, अभी वैल्यू नहीं है लेकिन पहले कभी वैल्यू दी जा चुकी है, तो उस केस में उस पर्सन को बोलेंगे होल्डर फॉर वैल्यू। एक एग्जांपल देखिए, मान लीजिए ए ने बी को विदाउट कंसेशन इंस्ट्रूमेंट दिया, बी ने सी को विदाउट कंसेशन इंस्ट्रूमेंट दे दिया, सी ने डी को विद कंसेशन दिया और डी ने ई को विदाउट कंसेशन इंस्ट्रूमेंट दिया। अब देखिए यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट ई को मिल गया विदाउट कंसेशन है, लेकिन ये जो ई है ना, इस ई को हम क्या बोलेंगे, होल्डर फॉर वैल्यू। और इसको होल्डर फॉर वैल्यू क्यों बोलेंगे, क्योंकि इस इंस्ट्रूमेंट में सी ने डी को वैल्यू दी है, कंसेशन दिया है, तो बाद में भले ये जो ई है ना इसको कंसेशन नहीं है, मतलब डी ने ई को गिफ्ट किया, लेकिन यहाँ पर पहले कभी कंसेशन दिया जा चुका है ना, तो बाद वाली जो भी पार्टी है उसको एचआईडीसी तो नहीं बोलेंगे, लेकिन क्या बोलेंगे, होल्डर फॉर वैल्यू। अब ये दोनों के बीच में डिफरेंस, होल्डर और holder in due course, CMD, सीधी बात है, सीएमडी मतलब क्या हुआ, अगर, अगर कंसेशन है तो आप एचआईडीसी कहलाओगे, कंसेशन नहीं है तो आप होल्डर बन सकते हो। नेक्स्ट, अगर, अगर मैच्योरिटी के पहले आपको इंस्ट्रूमेंट मिला है तो आप एचआईडीसी कहलाओगे, मैच्योरिटी के बाद इंस्ट्रूमेंट आपको मिला तो आप केवल होल्डर कहलाओगे। अगर गुड फेथ में, मतलब आपको नॉलेज, आपको डिफेक्ट का नॉलेज था फिर भी आपने इंस्ट्रूमेंट लिया तो आप केवल होल्डर हो, लेकिन डिफेक्ट का नॉलेज नहीं है तो आप क्या बन जाओगे, एचआईडीसी। अब लॉ ने एचआईडीसी को बहुत सारे प्रिविलेजेस दिए, आइए सर वन बाय वन बात करते हैं। पहली पॉइंट है इनकोर्ट इंस्ट्रूमेंट। इनकोर्ट का मतलब क्या होता है, इनकम्प्लीट, ये पहले भी हो चुका है सर। <clears throat> इसमें क्या होता है, अगर, अगर मान लीजिए किसी पर्सन ने, किसी पर्सन ने दूसरे पर्सन को एक ब्लैंक इंस्ट्रूमेंट दे दिया, ठीक है, ब्लैंक है, अब उसने लिखना था 10 लाख पर लिख दिया ज्यादा, 12 लाख रुपए दे दिया, लिख दिया। ए ने बी को इंस्ट्रूमेंट दिया था, बी ने कितना लिख दिया 12 लाख, जबकि लिखना कितना था 10 लाख, और इसके बाद बी ने इसको आगे ट्रांसफर कर दिया सी को। अब ये जो सी है ना, ये एचआईडीसी है, इसको नहीं पता कि 10 की जगह 12 लिखा है, तो उस केस में एचआईडीसी पूरा 12 लाख रुपए रिकवर कर सकता है। लेकिन यहाँ पर एक, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एचआईडीसी भी ज्यादा से ज्यादा कितना वसूल कर सकता है, जितना उस पे स्टैम्प लगाए, स्टैम्प में जो अमाउंट कवर्ड है उससे ज्यादा वसूल नहीं कर सकता। मान लीजिए इस पे स्टैम्प लगाए 100 रुपए का और वो 11 लाख की वैल्यू को कवर करता है, तो, अ, एचआईडीसी जो है ना वो 12 लाख वसूल नहीं कर पाएगा, वो भी कितना वसूल कर पाएगा, 11 लाख रुपए। अगला पॉइंट है फिक्टिशियस बिल।
फिक्टिशियस बिल का यहाँ पे मतलब ये है कि अगर ड्रॉवर ने बिल को जब साइन किया ना तो फिक्टिशियस नाम लिख दिया, मतलब ये जो जैसे ड्रॉवर है एक्स, इसने यहाँ पे पेई का नाम जो है ना, ये पेई का नाम लिख दिया वाई, जबकि वाई कोई इंसान है नहीं एक्चुअल में, और ए को बना दिया ड्रॉई, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये जो एक्स है उसने ए को बोला भैया साइन कर दे, और ए ने भी अपना साइन मार दिया। उसके बाद क्या हुआ, ये जो बिल है ना ये एंडोर्स कर दिया गया, और एंडोर्समेंट में क्या लिखा गया, पे टू जेड और वाई, मतलब जेड के नाम से ट्रांसफर किया गया। और ट्रांसफर किसने किया, वाई ने, क्योंकि पहला ट्रांसफर या एंडोर्समेंट कौन करता है, पे ही करता है। अब प्रॉब्लम क्या है, वाई तो यहाँ पे है ही नहीं, तो साइन किसने किया होगा, ये जो एक्स का ये साइन है मान लो, है ना, तो ड्रॉवर ने जो साइन किया था वही तो यहाँ पर भी साइन करेगा, क्योंकि वाई तो कोई पार्टी नहीं है। तो यहाँ पर अब प्रॉब्लम क्या हुआ, ये जो जेड है ये मैच्योरिटी पर इसके पास पैसे लेने गया, तो ये जो, ये जो ड्रॉई है जो कि एक्सेप्टर है वो जेड को क्या बोला है, मैं तो पेमेंट नहीं करूँगा क्योंकि ये जो पेई है वो तो फिक्टिशियस है, तो ये इंस्ट्रूमेंट ही वैलिड नहीं है, मैं पेमेंट करने के लिए जवाबदार नहीं हूँ। तो यहाँ पर लॉ क्या बोलता है, ये जो जेड है ना ये तो एचआईडीसी है, इसको नहीं पता ऐसा कुछ हुआ है, तो उस केस में एचआईडीसी, एचआईडीसी पैसा वसूल कर सकता है एक्सेप्टर से, एक्सेप्टर्स को डिनाई नहीं कर सकता। अगला पॉइंट है कंडीशनल डिलीवरी। कंडीशनल डिलीवरी का मतलब ये हो गया कि मान लीजिए मैंने आपको एक इंस्ट्रूमेंट डिलीवर किया था, उसमें कुछ कंडीशन थी, ठीक है, लेकिन आपने क्या किया, आपने उस इंस्ट्रूमेंट को, मतलब कंडीशन थी, मतलब क्या हुआ, ये कंडीशन होगा तभी इंस्ट्रूमेंट वैलिड होगा। मान लो मैं आपको बोलने वाला था, मैं आपको बोलता कि मैं आपको 2 लाख रुपए दूँगा, लेकिन आपको एक हफ्ते में गुड्स सप्लाई करना पड़ेगा, लेकिन आपने गुड्स सप्लाई नहीं किया और आपने क्या किया, तब तो ये इंस्ट्रूमेंट वैलिड नहीं है, मेरे को पेमेंट ही नहीं करना आपको, लेकिन आपने क्या किया, इसको आगे एचआईडीसी को ट्रांसफर कर दिया, तो भले वो कंडीशनल था लेकिन एचआईडीसी मेरे से पैसा वसूल कर सकता है क्योंकि उसको नहीं पता कि कंडीशनल इंस्ट्रूमेंट था। इसके बाद अगला पॉइंट है instrument lost obtained by fraud और अनलॉफुल कंसेशन। यहाँ पे सीधे एग्जांपल लो भाई, मान लो ए ने बी को प्रॉमिस नोट दिया, सी ने फ्रॉड करके इस प्रॉमिस नोट को ऑब्टेन कर लिया फ्रॉड करके, और इसको आगे ट्रांसफर कर दिया डी को। अभी डी कौन है सर, एचआईडीसी है, मतलब उसको नहीं पता कि फ्रॉड हुआ है, सी ने, सी ने फ्रॉड करके लाया, उसको नहीं पता, तो उस केस में क्या डी पैसा रिकवर कर पाएगा? Answer is big yes, yes बिल्कुल वसूल कर सकता है, क्योंकि जो, जो एचआईडीसी है ना, तो HIDC always gets better title than transferor. भले ट्रांसफरर का टाइटल डिफेक्टिव होगा लेकिन एचआईडीसी को गुड टाइटल मिलेगा। तो आंसर हो गया यस। अगला पॉइंट है इलीगल कंसेशन, मतलब ए ने बी को कोई सट्टा खेला था उसमें नुकसान हो गया, तो ए ने बी को बोला भैया मैं पेमेंट करूँगा, प्रॉमिस नोट देता हूँ, लेकिन नेचुरली यहाँ पे इनके बीच का कंसेशन क्या है, इलीगल। लेकिन बी ने इसको सी को जो ट्रांसफर किया था ना वो कोई लीगल कंसेशन में दिया था, तो सी यहाँ पे क्या है, एचआईडीसी। अगर एचआईडीसी मतलब क्या हुआ, सी को नहीं पता कि इनका बीच का कंसेशन इलीगल था। अब सवाल है कि सी ए से पैसा वसूल कर पाएगा क्या? आंसर इज बिग यस, क्योंकि एचआईडीसी को प्रिविलेजेस है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रिविलेजेस है एचआईडीसी को कि estoppel against denying the validity of instrument originally made. इसका मतलब क्या हुआ भाई, मान लो ए ने बी को जो प्रॉमिस नोट दिया था ना वो इलीगल था, इलीगल कंसेशन था। बी ने सी को दे दिया, सी ने डी को दे दिया। अभी डी जब पैसा लेने ए के पास गया तो क्या ए मना कर सकता है क्या कि हमारे बीच में जो इंस्ट्रूमेंट लिखा गया था ओरिजिनल ही, ओरिजिनली ही ये वैलिड नहीं था या इलीगल था? आंसर है नो। एचआईडीसी पैसा वसूल कर सकता है, ए उसको ये नहीं बोल पाएगा कि मैं पेमेंट नहीं करूंगा। ए एचआईडीसी को प्रिविलेजेस है सर। अगला पॉइंट है पेज इनकैपेसिटी। इसका मतलब क्या हुआ, मान लीजिए, मान लीजिए, आ, ये कोई प्रॉमिसरी नोट है, ये प्रॉमिस नोट में ए है मेकर, ए ने प्रॉमिस नोट लिखकर एम के नाम से लिखा, एम माइनर है, एम माइनर है, ये पे ही बना दिया। अब इसके बाद ये ट्रांसफर होते गए, माइनर ने बी को, बी ने सी को, सी ने डी को दिया। अब ये डी कौन है सर, एचआईडीसी है। अब ये पैसा लेने जब ए के पास गया तो ए क्या बोलता है, मैं तो इसका पैसा नहीं दूंगा। क्यों नहीं दूंगा भैया, क्योंकि ये तो, ये जो पेई है वो तो कॉन्टेक्ट करने योग्य नहीं है, तो इंस्ट्रूमेंट ही इनवैलिड है। आंसर है नो, भले पेई इनकैपेबल होगा लेकिन एचआईडीसी को तो आपको पेमेंट करना ही पड़ेगा। अगला point, next point, all prior parties liable. All prior parties liable का मतलब क्या हुआ, मान लीजिए ए ने प्रॉमिस नोट बी को दिया, बी ने सी को, सी ने डी को, डी ने ई को दिया। अब जब भी मैच्योरिटी डेट आएगा तो ई सबसे पहले पैसा लेने किसके पास जाएगा, ए के पास। लेकिन ए ने मैच्योरिटी डेट पर इंस्ट्रूमेंट को कर दिया डिसऑनर, तो सवाल है कि ई का अधिकार बताओ, तो आंसर क्या होगा, ई किसी भी प्रायर पार्टी से पैसा वसूल कर सकता है। यहां पर प्रायर पार्टी कौन है, बी सी डी, तो बी से या सी से या डी से, तीनों में किसी भी पार्टी से पैसा वसूल कर सकता है। अगला पॉइंट है obtain better title. Obtain better title का मतलब यह हुआ कि ये अभी जो अपन ने एग्जांपल लिया था, जैसे ए ने बी को प्रॉमिस नोट दिया, सी ने फ्रॉड करके इंस्ट्रूमेंट को ले लिया और डी को ट्रांसफर कर दिया। यहां पे देखा जाए ना तो ये जो सी है, सी का डिफेक्टिव टाइटल है, सी का टाइटल डिफेक्टिव है, लेकिन डी को गुड टाइटल मिलेगा। तो भले सी का टाइटल डिफेक्टिव होगा, डी को गुड टाइटल मिलेगा। अगला पॉइंट है instrument purge of all defect. Purge का मतलब क्या हो गया, फ्री, इंस्ट्रूमेंट डिफेक्ट फ्री हो जाएगा। यहां पे लॉ क्या बोलता है, अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT HIDC के हाथ से पास ऑन हो गया तो NEGOTIABLE INSTRUMENT डिफेक्ट फ्री हो जाता है। और इसका मतलब क्या हुआ, जिस व्यक्ति को एचआईडीसी से, एचआईडीसी से अगर कोई व्यक्ति को इंस्ट्रूमेंट मिलेगा ना, तो जो अधिकार एचआईडीसी का रहता है वही अधिकार उसको मिलता है। ठीक है, मतलब एचआईडीसी अच्छा इंसान है ना तो सामने वाला भी अच्छा इंसान बन जाएगा, unless he was himself a party to the fraud. अगर एचआईडीसी ने जिसको ट्रांसफर किया ना, तो वो जो आदमी है, वो जो पर्सन है जिसको ट्रांसफर किया गया है, वो खुद पार्टी में इन्वॉल्व था, फ्रॉड में इन्वॉल्व था, तो उस केस में लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। एग्जाम्पल देखिए, जैसे ए ने बी को प्रॉमिस नोट दिया, बी ने सी को दिया, सी ने फ्रॉड किया था, इसने ट्रांसफर कर दिया डी को, डी कौन है, एचआईडीसी है, डी ने ई को ट्रांसफर किया। ई को फ्रॉड का नॉलेज है, ई को पता है कि सी ने फ्रॉड किया था, तो अब सवाल है कि ई को पैसा रिकवर करने का राइट मिलेगा क्या? आंसर है यस। आंसर क्या है, यस। इसका रीजन क्या है, डी एच I D C ना, इसको गुड टाइटल है तो ई को भी गुड टाइटल मिलेगा। नॉलेज होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। लॉ में यहाँ पे क्या लिखा है, कब फर्क पड़ता है? जब वो खुद पार्टी होगा, जब वो खुद फ्रॉड में इन्वॉल्व होगा तब। यहाँ पे ई ने खुद ने तो फ्रॉड नहीं किया तो ई को रिकवर करने का राइट मिलेगा। अगला एग्जांपल देखो, सेम एग्जांपल है सर, सी ने फ्रॉड किया था, डी को दिया। अब ये ई को ट्रांसफर किया ना, ई फ्रॉड में इन्वॉल्व था, फर्क आ गया, नॉलेज अलग होता है, इन्वॉल्व अलग है। तो अगर ये इन्वॉल्व है तो क्या ये रिकवर कर पाएगा, क्या ई प्रॉमिस नोट का पैसा रिकवर कर पाएगा? यहां पे आंसर आ जाएगा नो। तो इसके साथ आपका ये टॉपिक भी ओवर। ये नेक्स्ट चैप्टर के ऊपर बात करते हैं, डिसऑनर ऑफ NEGOTIABLE INSTRUMENT। एक NEGOTIABLE INSTRUMENT का डिसऑनर होना, कोई भी NEGOTIABLE INSTRUMENT दो तरीके से डिसऑनर हो सकता है, एक नॉन पेमेंट, दूसरा नॉन एक्सेप्टेंस। नॉन पेमेंट की वजह से promise note, bill of exchange, cheque तीनों डिसऑनर हो सकता है, और नॉन एक्सेप्टेंस की वजह से केवल बिल ऑफ एक्सचेंज डिसऑनर होता है, क्योंकि बिल ऑफ एक्सचेंज में ही एक्सेप्टेंस की आवश्यकता होती है। अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT dishonour हो गया तो उस केस में जो होल्डर होता है वो किसी भी प्रायर पार्टी को के ऊपर केस कर सकता है after giving notice of dishonour. अब दोनों का मीनिंग समझते हैं यहाँ पे। पहला है dishonour by non acceptance. Non acceptance की वजह से डिसऑनर कब होगा? तो यहाँ पे लॉ में टोटल चार केस दिए हुए, चार में से कोई भी केस से वो एक होगा तो उस केस में उसको नॉन एक्सेप्टेंस की वजह से डिसऑनर माना जाएगा। हम लोग इसके ऊपर बात करें कि ये क्या होता है। ये देखिए चार केस। सबसे पहला केस क्या लिखा है चार केस में, अगर ड्रॉई बिल को 48 घंटे के अंदर एक्सेप्ट नहीं करता या उसको एक्सेप्ट करने से मना कर लेता है, मतलब या तो 48 घंटे के अंदर ड्रॉई ने कोई जवाब नहीं दिया या 48 घंटे के पहले उसने रिफ्यूज कर दिया, तब डिसऑनर हो गया। सेकंड पॉइंट, अगर एक से ज्यादा ड्रॉई है, अगर एक से ज्यादा ड्रॉई है तो किसी एक ने भी एक्सेप्ट करने से मना कर दिया तो इंस्ट्रूमेंट नॉन एक्सेप्टेंस से डिसऑनर होगा। अगर ड्रॉई ने बिल को एक्सेप्ट करते समय कुछ कंडीशन लगा दी जिसको बोलते हैं क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस, तब डिसऑनर होगा। और कई बार लॉ में ऐसा केस दिए जहां पे बिना प्रेजेंट के आप उसको डिसऑनर मान सकते हो फॉर नॉन एक्सेप्टेंस। अब ये कौन-कौन से केस हैं? तो तीन ऐसे केसेस हैं जहां पे ड्रॉई के पास बिना प्रेजेंट के आप उसको नॉन एक्सेप्टेंस की वजह से डिसऑनर मान सकते हैं। पहला पॉइंट है अगर ड्रॉई रीजनेबल एफर्ट लेने के बाद भी मिल नहीं रहा है। सेकंड पॉइंट, जो ड्रॉई है वो इनकम्पिटेंट पर्सन है। और तीसरा, ड्रॉई एक फिक्टिशियस पर्सन है। तो ये तीन में कोई भी एक केस होगा तो उस केस में आपको बिना प्रेजेंट के आप उसको डिसऑनर मान सकते हो। अगर अब इसका इफेक्ट क्या होगा, अगर नॉन एक्सेप्टेंस की वजह से इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया तो इसका इफेक्ट क्या होगा? पहला पॉइंट है भाई ड्रॉई के ऊपर होल्डर केस नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि ड्रॉई ने तो अभी तक साइन किया ही नहीं। आप जब साइन करते हो तभी आप लायबल होगा। और सेकंड नंबर, अब ड्रॉवर, अब होल्डर करे क्या? तो आंसर है होल्डर किसी भी प्रायर पार्टी के ऊपर केस कर सकता है। और सबसे खास बात क्या है कि उसको मैच्योरिटी तक वेट करने की आवश्यकता नहीं होती। मतलब कुल मिलाकर जो होल्डर है ना वो केवल ड्रॉई पर केस नहीं कर सकता क्योंकि उसने साइन नहीं किया, ड्रॉई के अलावा बाकी जितनी भी प्रायर पार्टी है सबके ऊपर वो केस कर सकता है। अगला पॉइंट है डिसऑनर बाय नॉन पेमेंट ये दो तरीके से हो सकता है। अगर मैच्योरिटी डेट पर negotiable instrument primary liable party के पास प्रेजेंट किया गया लेकिन पीएलपी ने पेमेंट करने से मना कर दिया तो इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो जाएगा फॉर नॉन पेमेंट। और नेक्स्ट पॉइंट है कि कई बार ऐसा हो सकता है कि जहां पे होल्डर मैच्योरिटी डेट पे बिना प्रेजेंट किए उसको डिसऑनर मान सकता है। अब ये वाला जो पार्ट है ना आपकी स्टडी मैट में नहीं तो इसको मैं आगे बढ़ रहा हूं, छोड़ रहा हूं। अब ये दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, नॉन एक्सेप्टेंस और नॉन पेमेंट एक ही बात है सर। वो जो ड्रॉई होता है ना सर, वो जो ड्रॉई है वो नॉन एक्सेप्टेंस अगर है तो उस केस में ड्रॉई पे केस नहीं हो सकता, लेकिन अगर उसने एक्सेप्ट कर लिया, साइन कर दिया, लेकिन पेमेंट करते समय पेमेंट नहीं करता तो उस केस में हम उससे उसके ऊपर कोर्ट में केस कर सकते हैं। कोई भी जो होल्डर है ना वो इसके ऊपर कोर्ट में केस कर सकता है। अब इससे रिलेवेंट लॉ देखो क्या लिखा है। अगर इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया तो हमको मालूम है कि जो होल्डर है वो किसी भी प्रायर पार्टी पे केस कर सकता है, लेकिन प्रायर पार्टी के ऊपर केस करने के पहले होल्डर को नोटिस ऑफ डिसऑनर देना पड़ता है प्रायर पार्टी को। अब नोटिस ऑफ डिसऑनर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल लेते हैं, समझ आएगा। एग्जांपल देखिए इसका क्या लिखा है, पहले एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं फिर इसका केस पढ़ लेंगे हम। दे, देखिए मान लेते हैं ए एक बिल ऑफ एक्सचेंज का ड्रॉवर है, इसने बी के ऊपर बिल लिखा, मतलब बी कौन हो गया, ड्रॉई हो गया, और उसने एक्सेप्ट भी कर लिया था तो एक्सेप्टर भी हो गया। अभी ए ने इसको सी को, सी ने डी को, डी ने ई को, ई ने ई को एफ को ट्रांसफर किया। तो अभी इंस्ट्रूमेंट एफ के पास है तो एफ को क्या बोलेंगे, होल्डर। जब मैच्योरिटी डेट आया तो ये होल्डर इसके पास गया पैसा लेने के लिए। अभी इसने पेमेंट करने से मना कर दिया, तो मना कर दिया तो इंस्ट्रूमेंट क्या हो गया, डिसऑनर। अब अगर इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया तो हमको मालूम है कि इसका इफेक्ट क्या होगा। इसका इफेक्ट ये होगा कि ये किसी भी प्रायर पार्टी के ऊपर केस कर सकता है और पीएलपी पे भी केस कर सकता है। मतलब यहां पर जो एफ है ना वो ये, ये सारी पार्टी प्रायर पार्टी है और ये जो पार्टी उसको बोलेंगे प्राइमरी लायबल पार्टी, वो किसी के ऊपर भी केस कर सकता है, सबके ऊपर केस कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट, अब ये होल्डर की ड्यूटी क्या है, मतलब मान लीजिए होल्डर ये चाहता है कि मैं डी के ऊपर केस करूं, तो लॉ ये बोलता है कि आपकी एक ड्यूटी है कि आप उस पर्सन को नोटिस ऑफ डिसऑनर दो। मतलब जिस भी पार्टी के ऊपर होल्डर केस करना चाहता है तो होल्डर की ड्यूटी है कि आप उस पार्टी को पहले नोटिस ऑफ डिसऑनर भेजोगे। तो यही लिखा है, होल्डर को नोटिस ऑफ डिसऑनर देना पड़ेगा। अभी एग्जांपल ये, सपोज डी को उसने नोटिस ऑफ डिसऑनर दिया तो, आ, तो उस केस में अगर देना केस करना चाहता है तो उसको नोटिस ऑफ डिसऑनर दे को डी को देना पड़ेगा विद इन रीजनेबल टाइम। मतलब जिस दिन इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हुआ उसके रीजनेबल टाइम के अंदर आपको एफ को नोटिस ऑफ डिसऑनर देना पड़ेगा डी को। अब ये जो नोटिस ऑफ डिसऑनर है इसमें आपको दो बातें लिखनी पड़ती है तभी वो नोटिस वैलिड होती है। सबसे पहला आपको ये फैक्ट बताना पड़ेगा कि इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया, डी को बताना पड़ेगा कि इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया, और डी को बताना पड़ेगा you are liable, मैं आपके ऊपर कोर्ट में केस कर सकता हूं। अगर आपने, अगर आपने ये दो में से कोई एक बात नहीं बताई तो उस केस में आपकी नोटिस वैलिड नहीं मानी जाएगी, मतलब आप कोर्ट में केस करने का अधिकार नहीं रहेगा। तो यही हो गया। अगर आपने नोटिस ऑफ डिसऑनर किसी पार्टी को रिजनेबल टाइम के अंदर नहीं दिया तो जो प्रायर पार्टी है ना वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज जाएगी, ठीक है। नोटिस ऑफ डिसऑनर एक पार्टी को देने की आवश्यकता नहीं है, वो है मिस्टर बी। क्यों नहीं देना? पीएलपी, ये पीएलपी है, इसको नोटिस देने की आवश्यकता नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि भैया उसी ने तो डिसऑनर किया था, मतलब उसको ऑलरेडी पता था कि इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया। तो वही लिखा है कि नोटिस पीएलपी को देने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि उसको इस फैक्ट का नॉलेज है। अब एक सवाल है कि डी का क्या अधिकार है, डी का अधिकार क्या है मतलब, या उसकी ड्यूटी क्या है? तो अगर मान लो एफ ने डी के ऊपर कोर्ट में के नोटिस ऑफ डिसऑनर दे दिया डी को कि मैं आपके ऊपर केस करूँगा, तो डी की ड्यूटी होगी इसको पे करना, लेकिन डी का अधिकार भी तो है ना। अधिकार क्या होगा? वो अपनी प्रायर पार्टी के ऊपर केस कर सकता है, लेकिन उसको फिर वही करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए वो सी के ऊपर केस करना चाहता है, तो जो डी है उसकी ड्यूटी है कि वो इस नोटिस ऑफ डिसऑनर को सी को ट्रांसमिट करे, तभी उसके ऊपर केस कर सकता है। तो अधिकार क्या है? वो किसी भी प्रायर पार्टी या पीएलपी पे केस कर सकता है। ड्यूटी क्या है कि उसको रिजनेबल टाइम के अंदर, अब उसको जब पता चला उसके रिजनेबल टाइम के अंदर वो इस नोटिस को अपनी प्रायर पार्टी को भेजेगा। अब एक एग्जांपल लिखा है यहाँ पे, वो जो होल्डर है अपने एग्जांपल में, वो मान लीजिए एनओडी सब पार्टी को दे देता है, सब पार्टी को, इसने नोटिस ऑफ डिसऑनर सारी पार्टियों को दे दिया। तो अब एक सवाल ये उठता है, क्या अब मान लीजिए इसने एफ ने नोटिस ऑफ डिसऑनर ये सबको दे दिया बोला, अब ये जो डी है, क्या डी को इस केस में भी सी को नोटिस ऑफ डिसऑनर भेजना पड़ेगा क्या? उसको डी को मिला तो क्या आगे ट्रांसमिट करेगा क्या? इसका आंसर है नो, इसका आंसर है नो। मतलब क्योंकि इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे, अगर किसी भी पार्टी ने बाकी पार्टियों को इन्फॉर्म कर दिया ना तो उसको दोबारा बताने की आवश्यकता नहीं है, मतलब डी सी के ऊपर डायरेक्ट कोर्ट में केस कर सकता है, क्योंकि सी को नोटिस जो होल्डर है वो दे चुका था। अब इसी का थ्योरेटिकल पार्ट देखो। सबसे पहला है कि नोटिस ऑफ डिसऑनर कौन भेजेगा। तो अपने एग्जांपल में देखो, एक तो होल्डर ने नोटिस ऑफ डिसऑनर दिया था या प्रायर पार्टी मतलब डी, क्योंकि डी भी तो अपनी प्रायर पार्टी को नोटिस देता है, तो होल्डर या प्रायर पार्टी या उनके एजेंट ये नोटिस ऑफ डिसऑनर भेज सकते हैं, ठीक है। तो जो prior party notice of dishonour जिसको मिलती है वो इस नोटिस को अपनी प्रायर पार्टी को भेजती है, लेकिन किसको नोटिस देने की आवश्यकता नहीं है, जिसको ऑलरेडी इस बात का पता है। मैंने एग्जांपल लिया था, होल्डर ने सारी पार्टियों को बता दिया ना, ए बी सी डी सबको बता दिया, तो डी को वापस से सी को या बी को या ए को नोटिस ऑफ डिसऑनर देने की आवश्यकता नहीं है। अगला पॉइंट है एनओडी देंगे किसको, किसको मिलेगा? तो आंसर है प्रायर पार्टी को। भाई नोटिस मिलता किसको है? प्रायर पार्टी को मिलता है या उसके एजेंट को मिलता है। लेकिन अगर किसी प्रायर पार्टी की डेथ हो गई तो उस केस में उसके एलआर के नाम से नोटिस देना पड़ेगा। अगर वो प्रायर पार्टी इंसॉल्वेंट हो गई तो उसके ऑफिशियल असानी के नाम से आपको करना पड़ेगा। अगर लेकिन एक पार्टी ऐसी है जिसको नोटिस ऑफ डिसऑनर देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसको तो ऑलरेडी पता रहता है, वो पार्टी का नाम है प्राइमरी लायबल पार्टी। अगर अगर आपने एनओडी रीजनेबल टाइम के अंदर नहीं दिया तो क्या हुआ, जो भी प्रायर पार्टी है वो अपनी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाएगी। वैलिड नोटिस हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, इसमें दो बातें होनी चाहिए, पहला तो फैक्ट कि इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया, दूसरा यू आर लायबल। अगला पॉइंट है नोटिस देने का तरीका। आप नोटिस भेजेंगे कैसे? नोटिस भेजने के दो तरीके हैं, या तो ओरल या फिर रिटर्न, या तो मौखिक रूप से या लिखित रूप से। अगर आप राइटिंग में भेजते हैं तो दो तरीके से भेज सकते हैं, या तो बिजनेस प्लेस में दो या उसके रेसिडेंस पे दो। अब अगर ये दोनों, अगर ये दोनों अलग-अलग प्लेस पे रहते हैं, मतलब एक रहता है raiupur एक रहता है भिलाई मान लो, तो उस केस में लॉ ये बोलता है कि आपको जिस दिन इंस्ट्रूमेंट डिसऑर्डर हुआ ना, उसकी जो भी अगली पोस्ट होगी, मतलब नेक्स्ट डे तक, नेक्स्ट डे तक आपको पोस्ट कर देना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? पोस्ट करना पड़ेगा। वहां मिलेगा कि वो इंपॉर्टेंट नहीं, आपकी ड्यूटी क्या है कि पोस्ट कर दो। लेकिन अगर ये दोनों सेम प्लेस पे रहते हैं, दोनों के दोनों raiupur सिटी में रहते हैं, तो उस केस में, उस केस में आपको नोटिस ऐसा भेजना है कि वो अगले दिन तक पहुंच जाए। आज अगर इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया ना और दोनों raiupur में, तो आपको ये इंश्योर करना पड़ेगा कि कल तक उसको मिल जाए, तो रिसीव हो जाए, ये ध्यान रखना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट है ड्यूटी टू ट्रांसमिट नोटिस, ये बात कर चुके हैं, मतलब जिस पार्टी को नोटिस ऑफ डिसऑनर मिलता है वो अपनी प्रायर पार्टी को नोटिस को डिस्पैच करता है, ट्रांसमिट करता है। अगला पॉइंट है notice of agent of presentment. इसका मतलब क्या हुआ भाई, मान लो ए ने एक प्रॉमिस नोट बी को दिया, बी ने सी को दिया, अब ये सी होल्डर है, अब इसको पैसा लेना है तो उसने क्या किया, अपने एजेंट को ये प्रॉमिस नोट दे दिया कि जाना पैसा कलेक्ट करके लिया। अब ये मैच्योरिटी पर जो एक्स है एजेंट, ये ए के पास गया, ए ने पेमेंट करने से मना कर दिया। अब यहां पे पता तो एक्स को चलाना सबसे पहले कि इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया, तो ये अपने प्रिंसिपल को पहले बताएगा। भाई एजेंट वही काम कर सकता है जिसके लिए उसको ऑथराइज किया गया है, उसको केवल पैसा लेने के लिए भेजा गया तो, तो पैसा लेने गया, नहीं मिला तो वो सी को रीजनेबल टाइम में बताएगा। अब जब सी को पता चलेगा उसके बाद ही तो वो बी को इन्फॉर्म कर पाएगा। तो ये वही बात कर रहा है कि ये रीजनेबल टाइम के अंदर, एक्स रीजनेबल टाइम के अंदर प्रिंसिपल को बताएगा और फिर ये जो प्रिंसिपल है मतलब सी है वो रीजनेबल टाइम के अंदर अपनी प्रायर पार्टी को इन्फॉर्म करेगा। अगला पॉइंट है नोटिस टू पर्सन डेड, मतलब अगर किसी पर्सन की डेथ हो जाती है तो उस केस में पर्सन की डेथ हो गई तो क्या हुआ भाई, मान लो यहां पे एग्जांपल ले लेते हैं, ये जो, ये जो सी है ना, मान लेते हैं सर इसकी डेथ हो गई। अब ये जो, ये, ये जो होल्डर है इसको पता नहीं कि इसकी डेथ हो गई, तो इसने बी के नाम से ही नोट लेटर बना दिया। इसने जो नोटिस है ना वो किसके नाम से बना दिया, बी के नाम से। लेकिन वास्तविकता में तो नोटिस किसके नाम से बनाना था, बी के एलआर के नाम से। लेकिन अगर आपको पता नहीं कि उसकी डेथ हो गई तो उस केस में भले आपने डिसीज के नाम से लेटर बनाया होगा, नोटिस बनाया होगा, तो ये वैलिड माना जाएगा, क्योंकि माना कि इस पर्सन की कोई गलती नहीं है, मतलब नोटिस बिल्कुल वैलिड माना जाएगा। अगला पॉइंट है, कुछ ऐसे केसेस हैं जहां पे नोटिस ऑफ डिसऑनर देने की आवश्यकता नहीं होती, और इसमें टोटल सात केस है, सात केस है जहां पे एनओडी देने की आवश्यकता नहीं होती।
चलिए सेवन केसेस, सिक्स की जगह सेवन कर लेते हैं। सेवन केसेस क्या है देखो आप, मतलब जहां पे बिना नोटिस दिए प्रायर पार्टी को आप उसके ऊपर कोर्ट में केस कर सकते हो। पहला केस, अगर, अगर वो जो, अगर वो जो पर्सन है ना वो मिल ही नहीं रहा है, आप जिसको नोटिस देना चाहते हैं वो मिल ही नहीं रहा है, घर पे नहीं रहता, दुकान पे नहीं रहता। अगला पॉइंट, अगर उसने अपने अधिकार को पहले ही खत्म कर दिया था जब उसने एंडोर्स किया था, उसको बोलते हैं फैकल्टेटिव एंडोर्समेंट। उस समय उसने बोल दिया था कि मेरे को नोटिस देने की आवश्यकता नहीं है, तब उसको नोटिस मत दो, डायरेक्ट कोर्ट में केस कर सकते हो। अगर कोई चेक है और ड्रॉवर ने बैंक को बोल दिया कि इस चेक का पेमेंट मत करना, तो उस केस में जो ड्रॉवर है ना उसने तो खुद ने ही चेक को डिसऑनर कराया, तो जो होल्डर है वो ड्रॉवर को नोटिस देने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि उसको ऑलरेडी पता है कि इंस्ट्रूमेंट चेक डिसऑनर हो गया। अगला पॉइंट है अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस, मतलब जो पहले की कोई प्रायर पार्टी है उनकी डेथ हो गई है, एक्सीडेंट हो गया, ऐसे कोई परिस्थिति है कि उसको नोटिस देने नहीं दे सकते, अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस है, तो उसको नोटिस देने की आवश्यकता नहीं है। अगला पॉइंट, ड्रॉवर और ड्रॉई दोनों सेम पर्सन है, मतलब प्रिंसिपल एजेंट। तो ऐसा माना जाता है ना कि knowledge of agent is the knowledge of principal. अगर एजेंट को कोई बात पता है तो मान लिया जाता है कि ये बात प्रिंसिपल को भी पता है। तो अगर, अ, मान लीजिए प्रिंसिपल ड्रॉवर है और एजेंट एक्सेप्टर है, तो एक्सेप्टर ने इंस्ट्रूमेंट को डिसऑनर कर दिया, तो उस केस में प्रिंसिपल को भी नोटिस देने की आवश्यकता नहीं है, ये मान लिया जाएगा कि उसको भी पता है। नेक्स्ट पॉइंट है, अगर जिस व्यक्ति को, मतलब जो प्रायर पार्टी जिसको नोटिस मिलना चाहिए, उसने प्रॉमिस कर दिया कि मुझे आप नोटिस मत दो, मैं ऐसे ही पेमेंट कर दूंगा, तो ये दोनों में फर्क है सर। ये, ये जो है ना, ये कब होता है, अद-, जब आप एंडोर्स करते हो उस समय अपने अधिकार खत्म करते हो, और यहां पर आपने एंडोर्समेंट करते समय अधिकार खत्म नहीं किया था, पर बाद में, बाद में कभी भी मैच्योर, कभी भी आप ये बोल देते हो कि मेरे को नोटिस मत देना, मैं डायरेक्ट पेमेंट कर दूंगा। और आखिरी पॉइंट है seven number, person to be charge, मतलब जिस व्यक्ति को आपको नोटिस देना है उसको नोटिस दो या नहीं दो, उससे कोई ख-, उससे कोई उसका फर्क नहीं पड़ता, तो नोटिस देने की आवश्यकता नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं चे-, मैंने आपको चेक दिया, मैं ड्रॉवर हूं, आप, आपको, आप होल्डर है, मेरे अकाउंट में बैलेंस ही नहीं है, एक लाख का बैलेंस हुआ, मैंने आपको चेक दस लाख का दिया, तो उस केस में क्या होगा, जब आपने चेक को प्रेजेंट किया तो डिसऑनर हो गया। अब ये डिसऑनर क्यों हुआ, इनसफिशिएंसी ऑफ फंड की वजह से। तो यहां पे लॉ ये बोलता है कि आप मुझे नोटिस ऑफ डिसऑनर देने की आवश्यक-, आपको आवश्यकता नहीं है, आप डायरेक्ट मेरे को, मेरे, मेरे खिलाफ कोर्ट में केस कर सकते हो, क्योंकि मेरे को नोटिस दो नहीं दो कोई मतलब ही नहीं है, मेरे को तो पता ही था ना, ऑलरेडी पता ही था कि इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर होगा क्योंकि मेरे खाते में पैसे ही नहीं थे। तो इसके साथ ये भी टॉपिक आपका ओवर। चलिए अगला कॉन्सेप्ट लेते हैं, इसका नाम है एक्सेप्टर फॉर ऑनर। पहले एक बार प्रैक्टिकल मतलब समझ लो, एक्सेप्टर फॉर ऑनर का मतलब क्या होता है। देखिए मान लीजिए एक ए ड्रॉवर है, इसने बी पे ड्रॉ किया और उसके बाद ये एंडोर्समेंट एक्स को किया, एक्स ने वाई को, वाई ने जेड को, मतलब जेड कौन बन गया, होल्डर। अब जब मैच्योरिटी डेट हुआ तो उस केस में जो होल्डर है ये इस बिल को लेकर किसके पास गया, बी के पास कि भी आप पेमेंट करो, लेकिन बी ने इसको नॉन एक्सेप्टेंस की वजह से क्या कर दिया, डिसऑनर कर दिया। तो उस केस में जो होल्डर है उसने, होल्डर ने क्या करा दिया, नोटिंग प्रोटेस्टिंग करा दिया। नोटिंग प्रोटेस्टिंग कराने का मतलब ये होता है, कंपलसरी नहीं है इंडिया में, लेकिन अगर जेड ने नोटिंग प्रोटेस्टिंग कराया मतलब कोर्ट में जाके कंप्लेन कर दिया और कोर्ट में उस कंप्लेन को नोट हो गया, उसको बोलते हैं नोटिंग कराना। और प्रोटेस्ट क्या होता है, अगर आप कोर्ट से इस चीज का सर्टिफिकेट ले लेते हो, सर्टिफिकेट को बोलते हैं प्रोटेस्ट। तो होल्डर नोटिंग प्रोटेस्टिंग करा दिया। नोटिंग प्रोटेस्टिंग करने के बाद अब भाई देखो, अगर आपको पैसा नहीं मिलेगा तो आप तो किसी भी पार्टी के ऊपर केस करोगे ना। अब यहाँ पे आप किसके ऊपर केस करोगे, ए एक्स और वाई। इसने तो बिल को एक्सेप्ट ही नहीं किया तो ड्रॉई तो लायबल नहीं होगा। तो ए एक्स वाई को आप केस करने वाले हो, तो ये जो डब्ल्यू है ये एक आउटसाइडर है, मतलब ये इंस्ट्रूमेंट की पार्टी नहीं है। अब इसने क्या किया, इसने ये, ये जाके जेड को बोलता है, होल्डर को बोलता है कि आप, आप केस मत करो, आप एक्स के ऊपर केस मत करना, मैं एक्स के ऑनर को बचाने के लिए, उसके सम्मान को बचाने के लिए मैं इस बिल को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हूँ। तो यहाँ पर जेड ने बोल दिया ठीक है भाई तुम बन जाओ, तुम एक्सेप्टर बन जाओ। तो उस केस में जो ये जो डब्ल्यू है इसको बोलेंगे एक्सेप्टर फॉर ऑनर। इसको क्या बोलेंगे, एक्सेप्टर फॉर ऑनर। और इसने किसके ऑनर को प्रोटेक्ट करने के लिए बिल को एक्सेप्ट किया है, एक्स। तो ध्यान रखना एक्सेप्टर फॉर ऑनर कौन बन सकता है, तो आंसर है कि ऐसी पार्टी एक्सेप्टर फॉर ऑनर बन सकता है जो इस इंस्ट्रूमेंट की लायबल पार्टी नहीं थी। अगला सवाल है किसके ऑनर को सेव करने के लिए आप एक्सेप्टर फॉर ऑनर बन सकते हो, तो आंसर है वो पार्टी जो इस बिल पे लायबल है। और लायबल कौन है, प्रायर पार्टी। ये तो लायबल ही नहीं ना, तो इसके लिए एक्सेप्टर फॉर ऑनर कोई नहीं बन सकता, इसके ऊपर केस ही नहीं होगा तो बात ही खत्म। ठीक है, अब यहाँ पे लॉ क्या बोलता है देखो आप, <clears throat> तो ये जो डब्ल्यू है इसको क्या बोलेंगे, एक्सेप्टर फॉर ऑनर। अब ये जो डब्ल्यू है ना उसको ये डिक्लेयर करना पड़ता है, वो जो बिल ऑफ एक्सचेंज है ना उसमें डिक्लेयर करना पड़ता है कि वो किसके लिए एक्सेप्टर फॉर ऑनर बनाए। जैसे मैंने इस एग्जांपल में किसके लिए लिया, एक्स, तो उसको ये डिक्लेयर करना पड़ेगा कि मैं एक्स के लिए मैं एक्सेप्टर फॉर ऑनर बनाऊँ। मतलब आप किसी भी पार्टी के लिए एक्सेप्टर फॉर ऑनर बन सकते हो, ए के लिए, एक्स के लिए या वाई के लिए, लेकिन उसको बिल ऑफ एक्सचेंज में इस बात को डिक्लेयर करना पड़ेगा। अब एक सवाल है कि अगर उसने डिक्लेयर नहीं किया तो क्या होगा, अगर उसने डिक्लेयर नहीं किया कि वो किसके लिए एक्सेप्टर फॉर ऑनर बन रहा है, तो ये मान लिया जाएगा कि वो ड्रॉवर के लिए, वो किसके लिए, किसके लिए, अ, एक्सेप्टर फॉर ऑनर बनाए, ड्रॉवर के लिए। ठीक है, तो ये मैंने बता दिया आपको, अगर वो डिक्लेयर नहीं करता तो किसके लिए माना जाएगा, ड्रॉवर के लिए। अब एक सवाल है कि जो डब्ल्यू है उसका मतलब जो एक्सेप्टर फॉर ऑनर है उसका ऑब्लिगेशन क्या, उसका राइट क्या है, तो आंसर क्या है यहाँ पे कि जिसके ऑनर को सेव करने के लिए उसने बिल को एक्सेप्ट किया है, तो यहाँ पर किसके ऑनर को, एक्स। तो लॉ बोलता है कि इसकी जो बाद वाली पार्टी है उन सबके प्रति लायबल होगा। ये डब्ल्यू किसके प्रति लायबल होगा, तो आंसर क्या है, वाई के प्रति और जेड के प्रति, ये दो लोगों के प्रति लायबल होगा। मतलब जिसके ऑनर को प्रोटेक्ट करने के लिए एक्सेप्टर फॉर ऑनर बना है उसके बाद वाली पार्टी के प्रति ये लायबल होगा। ये दोनों, ये दोनों इसके ऊपर केस कर सकते हैं। अब एक सवाल है कि इसके ऊपर केस हो गया, इसको पेमेंट करना पड़ गया, तो ये किसके, किससे रिकवर करेगा, तो आंसर है कि जिसके ऑनर को प्रोटेक्ट करने के लिए उसने इस बिल को एक्सेप्ट किया है, मतलब एक्स, तो एक्स पे केस कर सकता है या उसकी प्रायर पार्टी मतलब ए पर केस कर सकता है। ओके, तो यही लिखा देखो ऑब्लिगेशन एंड राइट, वो लायबल होगा party subsequent to the party for whose honour he accept the bill, जिसके लिए उसने बिल को एक्सेप्ट किया उसके बाद वाली पार्टी के लिए, मतलब वाई और जेड। और अधिकार क्या है कि वो पैसा वसूल कर सकता है from the party for whose honour he accept the bill and his prior party, मतलब एक्स और ए, इनसे ये पैसा वसूल कर सकता है। अब यहां पे लिखा है कि three condition to charge acceptor for honour, मतलब क्या होगा, जब मैच्योरिटी डेट आएगा ना भाई, अभी तो बिल को एक्सेप्ट किया इसने, अब मैच्योरिटी डेट जब आएगा तो उस केस में होल्डर इससे पैसा भी मांग सकता है, लेकिन इसके लिए कुछ कंडीशन है। अगर आप एक्सेप्टर फॉर ऑनर से पैसा वसूल करना चाहते हो तो देयर आर सर्टेन कंडीशन, और वो कंडीशन क्या लिखा देखो, पहला on maturity bill must be presented to drawee for payment. इसका मतलब क्या हुआ, जब मैच्योरिटी डेट आएगी ना तो ये जो, ये जो होल्डर है, ये होल्डर एक बार फिर से किसके पास जाएगा, ड्रॉई के पास। उसने उस समय बिल को एक्सेप्ट नहीं किया था, लेकिन फिर भी इसके पास जाएगा कि भैया पेमेंट कर रहे हो क्या। अब उसके पास गया, ठीक है, आ, इसके बाद बिल डिसऑनर हो गया, मतलब क्या हुआ, इसने फिर से पे करने से मना कर दिया। तो अब ये होल्डर फिर से कोर्ट में गया और फिर से क्या करा दिया, नोटिंग प्रोसीड। ये होने के बाद ही आप इसके ऊपर कोर्ट में केस कर सकते हो। तो ये हो गया पूरा का पूरा concept regarding acceptor for honour. चलिए आगे बात करते हैं। अब ये कुछ मिसलेनियस प्रोविजन है। देखिए सबसे पहले draw in case of need. देखो नाम से ही समझ आ रहा है, draw in case of need मतलब जरूरत पड़ने पे ड्रॉई बनना, इसी को हम बोल देते हैं एडिशनल ड्रॉई भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एडिशनल ड्रॉई। इफ अगर बिल पर या कभी भी इंडोर्समेंट में किसी एडिशनल ड्रॉई का नाम लिखा जाता है तो उस एडिशनल ड्रॉई को बोलते हैं draw in case of need. Example क्या हो गया, मान लीजिए एक्स को, एक्स को ए को ड्रॉई बनाना है, लेकिन इसके एक्स के मन में डर क्या है कि पता नहीं ए इस बिल को एक्सेप्ट करेगा कि नहीं करेगा। तो एक्स ने ए को क्या बोला, मैं इसमें बी का भी नाम लिखूंगा, ये भी मैं एडिशनल ड्रॉई बनाऊंगा। मतलब एक तरीके से ना एडिशनल ड्रॉई जो है ना वो एक तरीके से सीओटी के रूप में काम कर रहा है। तो बी बोलता है ठीक है मेरा भी नाम डाल दो एडिशनल ड्रॉई के रूप में। तो यहां पर ये जो बी है ना, जो एडिशनल ड्रॉई है उसको बोलते हैं drawee in case of need, ठीक है। अब ये जो बिल है वो उस समय तक डिसऑनर नहीं होगा जब तक draw in case of need ने भी इसको डिसऑनर नहीं कर दिया हो। इसका मतलब क्या होगा कि जब एक्सेप्टेंस करने के लिए पहले तो आप इसके पास जाओगे, उसके बाद अगर इसने एक्सेप्ट करने से मना कर दिया तो इंस्ट्रूमेंट वैसे तो डिसऑनर हो जाता है, लेकिन ये फिर इसके पास भी जाएगा, क्योंकि दो दो ड्रॉइंग हो गए ना। तो पहले आप इसके पास जाओ, ओरिजिनल ड्राइंग मना करता है एक्सेप्ट करने से, तो अभी डिसऑनर नहीं हुआ, आप draw in case of need के पास जाओ, आप draw in case of need के पास जाओ, अगर इसने भी बिल को एक्सेप्ट करने से मना कर दिया तो उस केस में उसको डिसऑनर माना जाएगा। और आखिरी में लिखा है कि draw in case of need को एक्सेप्ट करने के लिए या पे करने के लिए प्रोटेस्ट करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे कोई जो TNEGOTIABLE INSTRUMENT होता है ना उसको नोटिंग और प्रोटेस्टिंग दोनों करना पड़ता है, लेकिन draw in case of need को पेमेंट कोई बनना चाहता है draw in case of need तो इंस्ट्रूमेंट का नोटिंग और प्रोटेस्टिंग होने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद हाँ जी ये वाला कॉन्सेप्ट देखिए, माइनर। अगर एक TNEGOTIABLE INSTRUMENT की कोई पार्टी माइनर है, बच्चा है, तो उस केस में क्या होगा, तो minor not competent to contract therefore not liable. भाई सीधी सी बात है, माइनर आपको मालूम है आईसी में क्या लिखा है कि माइनर कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता, तो कोई भी TNEGOTIABLE INSTRUMENT में अगर एक माइनर कोई पार्टी है तो वो माइनर लायबल नहीं होगा। तो लॉ बोलता है माइनर जो होता है ना वो बिल को ड्रॉ भी कर सकता है, नेगोशिएट भी कर सकता है, एक्सेप्ट भी कर सकता है, सब कर सकता है। लेकिन अब सवाल है कि कर तो सब रहा है लेकिन जवाबदार वो नहीं होगा।
उसको छोड़कर बाकी जितनी भी पार्टी है ना वो लायबल होगी। All parties except minor, except minor shall be liable. और NEGOTIABLE INSTRUMENT बिल्कुल वैलिड रहेगा। ऐसा नहीं बोल सकते कि NEGOTIABLE INSTRUMENT में अगर एक कोई पार्टी माइनर है तो NEGOTIABLE INSTRUMENT वॉइड होगा, नहीं, NEGOTIABLE INSTRUMENT बिल्कुल वैलिड होगा। केवल क्या इफेक्ट होगा, वो जो माइनर है वो लायबल नहीं होगा और माइनर के अलावा बाकी सारी की सारी पार्टियाँ लायबल होगी। अगला पॉइंट है माइनर का राइट। इसका मतलब क्या हुआ, अगर एक NEGOTIABLE INSTRUMENT ट्रांसफर होते होते माइनर के पास आ गया और माइनर होल्डर बन गया तो उस केस में माइनर पैसा रिकवर कर सकता है। मतलब माइनर होने का फायदा ही फायदा, लायबिलिटी तो नहीं इनकर करेगा, लेकिन जब उसको पैसा रिकवरी की बात आएगी तो ही कैन रिकवर द अमाउंट। ये सब छोड़िए सर, हाँ ये भी छोड़िए, ये भी छोड़िए। अब आइए, हाँ अगला कॉन्सेप्ट इस पे आइए, NEGOTIABLE INSTRUMENT transfer after maturity section 59, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लॉ में क्या लिखा है, अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT ट्रांसफर किया गया डिसऑर्डर होने के बाद या मैच्योरिटी डेट के बाद, मान लीजिए एक इंस्ट्रूमेंट का मैच्योरिटी डेट है 30 सितंबर, ये ए के पास है, ए ने बी को ट्रांसफर किया 5 अक्टूबर को, तो मैच्योरिटी डेट के बाद ट्रांसफर कराए, तो उस केस में सवाल है कि बी का अधिकार क्या होगा। तो यहाँ पे सेक्शन 59 क्या बोलता है कि ये जो ट्रांसफरी है, ट्रांसफरी का वही टाइटल होगा जो ट्रांसफरर का है। इसका मतलब अगर ए का टाइटल गुड टाइटल है तो बी को भी गुड टाइटल मिलेगा, ए का टाइटल डिफेक्टिव होगा तो बी का भी टाइटल डिफेक्टिव होगा, मतलब बी एचआईडीसी नहीं बन पाएगा। और तो ये तो गया मैच्योरिटी वाला। और इधर क्या लिखा है, इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर, मतलब अगर कोई NEGOTIABLE INSTRUMENT डिसऑनर हो चुका है सर, मान लो ए पेमेंट लेने के लिए गया एक्स के पास, एक्स ने पेमेंट करने से मना कर दिया, मतलब ये क्या हो गया, डिसऑनर हो गया। या ऐसा मान लो कि ये कोई बिल ऑफ एक्सचेंज था, इसमें ये जो एक्स था ना, ये ड्रॉई के पास, ये ड्रॉई है, अब आप इस बिल को एक्सेप्ट करने के लिए गए, एक्सेप्ट करवाने के लिए गए और एक्स ने बिल को एक्सेप्ट करने से मना कर दिया, तो ये जो बिल है वो डिसऑनर हो गया ड्यू टू नॉन एक्सेप्टेंस। अब ये डिसऑनर होने के बाद ए ने इसको बी को ट्रांसफर कर दिया। अभी बी को इस बात का नॉलेज है, बी को इस बात का नॉलेज है, देखो विद द नोटिस दे रहा हूँ, और यहाँ पे नोटिस का मतलब क्या होगा, नॉलेज, मतलब बी को पता है, ये बी को पता है कि इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफर ये डिसऑनर हो चुका है, उसके बाद मुझे ट्रांसफर किया गया है, तो यहाँ पर भी वही लॉ एप्लीकेबल होगा जो यहाँ पर होगा। इसका मतलब क्या हुआ, ये दोनों का लॉ बिल्कुल सेम है। इसका मतलब अगेन एक बार देखिए क्या लिखा है, इसका मतलब क्या हुआ, अगर एक NEGOTIABLE INSTRUMENT डिसऑनर हो चुका है, उसके बाद इस पार्टी ने किसी दूसरे पार्टी को ट्रांसफर किया और वो जो दूसरी पार्टी ने उसको पता था कि इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया, फिर भी उसने इसको ले लिया, तो उस केस में अगेन सवाल यह है कि बी को गुड टाइटल मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो आंसर यह है कि बी का टाइटल वही रहेगा जो टाइटल ए का रहेगा, मतलब दोनों का सेम कॉन्सेप्ट हो गया। अब दोनों केस में जो ट्रांसफर है उसको वही टाइटल मिलेगा जो ट्रांसफर का रहेगा।
ठीक है, अगर गुड टाइटल ट्रांसफर का है तो होल्डर का भी गुड टाइटल होगा, इसका डिफेक्टिव है तो उसका भी डिफेक्टिव टाइटल होगा। एक एक्सेप्शन है, उस एक्सेप्शन का मैं नाम है अकोमोडेशन बिल। अकोमोडेशन बिल का मतलब क्या होता है, अगर एक NEGOTIABLE INSTRUMENT बिना कोई कंसेशन के लिखा जाता है या, और या एक पार्टी दूसरे पार्टी को हेल्प करने के लिए जो बिल लिखती है उसको क्या बोलती है, अकोमोडेशन बिल। तो अगर अकोमोडेशन बिल है, अगर अकोमोडेशन बिल है तो उस केस में ये ऊपर का लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। लेकिन इसमें भी एक कंडीशन है कि अगर कोई, जैसे मान लीजिए ए ने बी को जो इंस्ट्रूमेंट दिया था ना वो अकोमोडेशन बिल था, मतलब कोई इंस्ट्रूमेंट कंसेशन नहीं था। बी ने सी को दिया, मैच्योरिटी डेट यहाँ पे 1 अक्टूबर है, सी ने डी को दिया, अभी डी ने ई को ट्रांसफर कब किया, ये सब अकोमोडेशन बिल था, लेकिन डी ने ई को जो ट्रांसफर किया था ना ये फॉर वैल्यू किया था, फॉर वैल्यू मतलब कंसेशन था। तो यहाँ पर ई को बोलेंगे अपन होल्डर फॉर वैल्यू, क्योंकि वैल्यू उसने दी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैच्योरिटी के बाद ट्रांसफर किया, तो वैसे तो कायदे में लॉ क्या बोलता है, जो टाइटल डी का होगा वो ई का रहेगा, डी को तो अधिकार नहीं है क्योंकि वो तो विदाउट कंसेशन था, वो रिकवर नहीं कर सकता, तो क्या ई रिकवर नहीं कर पाएगा क्या? आंसर है नो, ई यहाँ पे रिकवर कर पाएगा क्योंकि एक्सेप्शन में कवर है, ठीक है। तो अगर कॉन्सेप्ट क्या हो गया, अगर एक अकोमोडेशन बिल ट्रांसफर कर रहे हैं, ट्रांसफर कर रहे हैं, उसके बाद इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर हो गया, उसके बाद किसी को आपने ट्रांसफर किया, लेकिन ये जो ट्रांसफर है वो फॉर वैल्यू है, कंसेशन के लिए है, तो उस केस में ये जो पर्सन है ना जिसको वैल्यू के बदले में इंस्ट्रूमेंट मिला है, उसको, उसके ऊपर ये लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। मतलब इसका टाइटल भले डिफेक्टिव भी होगा या उसको रिकवर करने का राइट नहीं भी होगा ना, तो इसको रिकवर करने का राइट मिलेगा, वो पैसा रिकवर कर सकता है। तो दोस्तों मैंने आपको NEGOTIABLE INSTRUMENT के जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो एग्जाम ओरिएंटेड है वो सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने कवर करा दिया। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो जरूर से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you.